Hello friends, you are most welcome in our channel Tutorial Planet. ये जो वीडियो है इस चैप्टर का नाम है The Ice Age Cometh. ये है Bihar Board Class 12th में दिया गया है। इसका नाम है रीड Think and Enjoy वाले सेक्शन में पढ़ो, सोचो और एंजॉय करो। ये सोचने वाला चैप्टर है और ये चैप्टर पढ़ने के बाद <laughs> क्या क्या होगा वो मैं बता रहा हूँ। आप लोग सबसे ज़्यादा परेशान किस चीज़ से रहते हैं? गर्मी से। गर्मी में लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। उस उनको एसी चाहिए, कूलर चाहिए, पंखा चाहिए, कोल्ड ड्रिंक्स चाहिए, ये वगैरह वगैरह, और बहुत परेशान रहते हैं लोग गर्मी से। गर्मी उनको किसी को पसंद नहीं आती है, लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आपको गर्मी पसंद आने लगेगी, ठीक है, और ठंडी से आपको डर लगने लगेगा। अभी क्या होता है, ठंड से डर नहीं लगता, ठंड में तो लोग एंजॉय करते हैं, गर्मी में लोग परेशान हो जाते हैं, गर्मी से डर लगने लगता है। लेकिन ये चैप्टर पढ़ने के बाद आपका जो सोच है वो थोड़ा बदलेगा और गर्मी आपको अच्छा लगने लगेगा। क्यों? क्योंकि इस चैप्टर का नाम है The Ice Age Cometh. हिम युग आ रहा है, बर्फ का युग आ रहा है। वैज्ञानिक के द्वारा ये प्रूव किया गया है, वैज्ञानिकों के द्वारा, विश्व के वैज्ञानिकों के द्वारा, कि इस दुनिया में हजारों साल के बाद एक बार आइस एज आता है जिसमें पूरी धरती बर्फ से ढक जाती है और इस धरती पर जितने भी जीव हैं उन सारे जीवों का अस्तित्व खत्म हो जाता है। उसके बाद फिर वो आइस एज जो है, हिमयुग, धरती का जो बर्फ है वो फिर धीरे धीरे पिघलता है और फिर वो पानी में बदलता है, फिर यहाँ पर दूसरे जीव जीवों का वास होता है, दूसरे जीव जन्म लेते हैं। तो उसी दृश्य को, उसी नज़ारे को दिखाते हुए, ये कोई रियल घटना नहीं है, ये एक काल्पनिक घटना है जिसमें ये जो राइटर हैं हमारे जयंत विष्णु NarlikerBihar ये कल्पना करते हैं कि अगर आइस एज आया, लेकिन ये चैप्टर बहुत बड़ा है, ये सात पेज का है, 145 पैराग्राफ है इसमें, 145, लेकिन इसमें आपको बोरिंग बोर कभी भी फील नहीं होगा। इसमें इतना इंटरेस्टिंग ये टॉपिक है और ये चैप्टर है कि आइस एज, धरती कैसे समाप्त होगी। तो अब हम लोगों को लगता है कि Global Warming से धरती समाप्त हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। धरती जो समाप्त होगी वो ठंड से समाप्त होगी, पूरी धरती बर्फ से ढक जाएगी, पूरी धरती पर जो पानी है वो सारे जम जाएंगे और इस तरह पृथ्वी पर से जीवों का अस्तित्व, इंसान का या जो भी अभी वर्तमान में जीव है, सारे जीवों का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। तो इसी आइस एज कैसे आता है और कैसे आ सकता है, आने वाली पीढ़ी इससे कैसे बच सकती है अगर वो आइस एज को देखे। मान लीजिए कि अभी अगले साल, दो साल के बाद आइस एज आना शुरू हो जाए और अगले तीस साल में आइस एज आ जाए, तो उससे बचा कैसे जा सकता है? क्योंकि उसका तो कोई ठीक है नहीं कि कैसे भी आ सकता है। पृथ्वी, नेचर को तो कोई कंट्रोल नहीं कर सकता ना, नेचर अनकंट्रोल्ड है, वो खुद ब खुद एकदम वो ऑटोमेटिक है। तो नेचर में कब क्या हो जाए किसको क्या पता। तो इसी को देखते हुए JayantV Narlikar ने The Ice Age Cometh, हिमयुग आ रहा है और वो कैसे आएगा, उसमें लोग कैसे परेशान होंगे और उससे कैसे बचा जा सकता है, और आइस एज से अगर आप बच भी जाएंगे फिर आपको क्या कौन सी परेशानी होगी, वो सब इसमें दिखाया गया है। तो चलिए पहले इनके बारे में पढ़ते हैं। ये हमारे देश के ही थे। इनका जन्म कोल्हापुर में हुआ था और कोल्हापुर का वो अमिताभ बच्चन का एक फिल्म है ना, उसमें बोलते हैं ये क्या है, तो चप्पल है। कौन सा चप्पल है? कोल्हापुर का चप्पल। कौन सा नंबर है? छह नंबर। छह नहीं नौ, नौ, मार चप्पल से। तो ये कोल्हापुर का चप्पल बहुत फेमस है, लेदर से हाथ से बनाया जाता है चप्पल, ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है। इन ये महाराष्ट्र में जगह है कोल्हापुर, और पंचगंगा नाम के नदी के ये किनारे में बसा हुआ है शहर कोल्हापुर। तो and a graduate from Banaras Hindi Hindu University in 1957। BHU बना, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का नाम आप लोगों ने सुना होगा। 1957 में इन्होंने ग्रेजुएट किया। Studied mathematics at Cambridge University. Cambridge University में इन्होंने मैथमेटिक्स की पढ़ाई की। He graduated from there with the highest honours. ये यहाँ से भी ग्रेजुएट हुए एकदम हाईएस्ट ऑनर के साथ। And Tyson medal for astronomy, और एस्ट्रोनॉमी में, खगोल विज्ञान में, खगोल मतलब अंतरिक्ष विज्ञान, नक्षत्र, नक्षत्रों के बारे में जो पढ़ाई होती है, अंतरिक्ष के बारे में, ग्रह, ग्रहों के बारे में जो पढ़ाई होती है, उसके बारे में एस्ट्रोनॉमी में इनको टाइसन मेडल मिला। He continued in Cambridge as a research student of Fred Hoyle. Fred Hoyle, ये जो है फ्रेड होले, इनके स्टूडेंट के रूप में ये रिसर्च कर रहे थे, रिसर्च करना जारी रखा कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में। He was awarded PhD in 1963। इनको पीएचडी का अवार्ड मिला 1963 में, मतलब इन्होंने पीएचडी भी कर लिया। एंड एससीडी मतलब philosophy, diploma in philosophy and diploma in science भी इन्होंने कर लिया, एससीडी भी कर लिया। Degree of Cambridge University 1976, Cambridge University में ही 1976 में। सोच सकते हैं इन्होंने कितनी पढ़ाई की थी। In 1963 Jayant Narlikar became fellow of King's College. 1963 में ये किंग्स कॉलेज के फेलो बन गए, मतलब किंग्स कॉलेज जाने लगे। Cambridge and 1966 joined Fred Hoyle's newly established in Institute of Theoretical Astronomy at Cambridge. और उसके बाद ये फिर कहाँ गए, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में गए। और 1966 में इन्होंने जो होयल्स का जो नया नया जो एस्टेब्लिश हुआ था, इनका जो इंस्टीट्यूट था होयल्स का कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में ही जो था, उस इंस्टीट्यूट का नाम था थियोरेटिकल एस्ट्रोनॉमी, ठीक है, थियोरेटिकल एस्ट्रोनॉमी।
ही रिटर्न, थ्योरी तो आप लोग समझते ही हैं, थ्योरी, थ्योरी, थियोरेटिकल एस्ट्रोनॉमी, खगोल विज्ञान का थ्योरिकल भाग जो होता है, थियोरेटिकल, वो प्रैक्टिकल नहीं, theoretical. He returned to India in 1972 to the Tata Institute of Fundamental Research as Professor of Astrophysics. Tata Institute of Fundamental Research, ये जो टाटा का जो इंस्टीट्यूट है फंडामेंटल रिसर्च का, वहाँ पर ये एस्ट्रोफिजिक्स के प्रोफेसर, वही खगोलीय फिजिक्स, खगोल भौतिकी, एस्ट्रोफिजिक्स के प्रोफेसर के रूप में ये इंडिया आ गए। In 1989 he moved to Pune. 89 में ये पुणे चले गए to set up the inter university centre for astronomy and astrophysics. Inter university centre बनाने के लिए, सेटअप करने के लिए, किसके लिए? एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स का इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर सेटअप करने के लिए, स्थापित करने के लिए ये पुणे चले गए। Jayant Narlikar has established world wide acclaim for his research in gravitation and cosmology. देखिए, Narlikar has established world wide acclaim, पूरे दुनिया में इनकी प्रशंसा की जाती है। किसके लिए? इन्होंने जो रिसर्च की, ये जो आपको दिख रहे हैं नार्लिकर साहब, इन्होंने जो रिसर्च की किसके, किसके ऊपर, किस, किस बारे में? ग्रेविटेशन के बारे में, गुरुत्वाकर्षण के बारे में, एंड कॉस्मोलॉजी मतलब ब्रह्मांड, ब्रह्मांड के बारे में जो इन्होंने रिसर्च की, इसके लिए इनकी वर्ल्ड वाइड अक्लेम की जाती है, वर्ल्ड वाइड इनकी प्रशंसा की जाती है। ठीक है। Often siding with minority view in some of the major debates, अक्सर siding with the minority view in some of the major debates, जो मेजर डिबेट्स होते हैं, जो प्रमुख बहस होते हैं, इसमें ये जो छोटा छोटा जो दृष्टिकोण होता है जिसके तरफ किसी का ध्यान नहीं जाता, उसके तरफ इन्होंने लोगों का ध्यान आकर्षित किया है। He is also well known as populariser of science, ये साइंस को पॉपुलराइज करने के रूप में भी जाने जाते हैं, इन्होंने साइंस को लोकप्रिय बनाया। And as a public speaker on scientific topics, जो साइंटिफिक टॉपिक्स हैं, जो साइंटिफिक मुद्दे हैं, उस पर ये पब्लिक स्पीकर के रूप में भी जाने जाते हैं। ये बोलते भी हैं लोगों के बीच में साइंटिफिक टॉपिक के, के बारे में। In nineteen nineteen six he was awarded the Kalinga prize by UNESCO. UNESCO के द्वारा इनको कलिंग प्राइज दिया गया फॉर साइंस पॉपुलराइजेशन, साइंस को पॉपुलराइज करने में, लोकप्रिय बनाने इन्होंने जो बनाया, इसके लिए यूनेस्को ने इनको कलिंगा प्राइज दिया। He has several technical and popular books to his credit. इनके, इनके, इनको क्रेडिट मिला है बहुत सारे पॉपुलर बुक्स और टेक्निकल बुक्स लिखने का। इन्होंने बहुत सारे पॉपुलर और टेक्निकल बुक्स लिखे हैं। And also enjoys writing science fiction as a form of relaxation. इन्होंने साइंस फिक्शन भी बहुत सारी लिखी है रिलैक्सेशन के फॉर्म में, ताकि लोग उसको पढ़ करके रिलैक्स हो, अच्छा लगे लोगों को पढ़ करके। और बता दूं कि ये चैप्टर पढ़ने से आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा, जानने को भी मिलेगा साइंस के बारे में। His major works include seven wonders of the cosmos. इनका जो कुछ कुछ प्रमुख किताबें हैं इनकी, वो है सेवन वंडर्स ऑफ कॉस्मोस, मतलब ब्रह्मांड के सात आश्चर्य। एंड और कौन सी किताबें हैं? An introduction to cosmology, introduction to cosmology, ब्रह्मांड विज्ञान के बारे में एक introduction. The present story the ice age cometh, जो Present Story है जो अभी हम लोग पढ़ेंगे the ice age cometh, translated from Marathi, इन्होंने Marathi लैंग्वेज से ये ट्रांसलेट किया गया है। बाय द Author himself, इन्होंने खुद इसे ट्रांसलेट किया इंग्लिश में। वार्न्स अस, हमें ये जो चैप्टर है ये हमें वार्न करती है, चेतावनी देती है against the consequences of global warming. Global warming का जो कंसिक्वेंस है, मतलब जो Global Warming का जो परिणाम है, जो Global Warming जो हो रही है, विश्व जो गर्म हो रहा है, फिर विश्व जो ठंडा हो जाएगा, तो Global Warming कितना अच्छा है या बुरा है, Global Warming होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, उसके कंसिक्वेंस को, उसके परिणाम को, ये उसके महत्व को, ये के बारे में ये हमें आगाह करते हैं, हमें वार्न करते हैं, चेतावनी देते हैं। तो चलिए ये जो चैप्टर है The Ice Age Cometh, ये हम लोग पढ़ते हैं और एंजॉय करते हैं। Daddy daddy get up quick, get up quick, पापा पापा जल्दी उठो, जल्दी उठो। लुक देखो, there is so much snow outside. Outside में, बाहर में ढेर सारा बर्फ है। It is so exciting, ये बहुत एक्साइटिंग है, देखो कितना अच्छा लग रहा है, इतना सारा बर्फ। Rajiv Shah woken up from his deep morning sleep by this commotion from the kids. Kids के, किड्स ने जो ये कमोशन मचा रखा था, ये जो शोर शराबा, ये जो हल्ला गुल्ला हंगामा मचा रखा था, कमोशन, ये इससे राजीव शाह सुबह की नींद से उठ गए। Couldn't at first make out what it was all about. Make out का मतलब होता है पता करना, पता लगाना। वो पहले पता नहीं लगा सके, उनको पता नहीं चल सका कि ये सब क्या हो रहा है, क्यों हल्ला कर रहे बच्चे। Why were Kavita and Pramod so excited? Kavita और प्रमोद इत-, इतने ज्यादा एक्साइटेड क्यों हैं? इनको सबसे पहले सुबह सुबह आदमी उठेगा और कोई हल्ला कर रहा है कि बाहर में बर्फ, देखिए कितना सारा बर्फ है, कितना सारा बर्फ है, तो ये कैसे पता चलेगा कि ये दोनों क्यों हल्ला कर रहे हैं, क्योंकि आज तक तो ऐसा कुछ हुआ नहीं था, सुना नहीं था, तो आज अचानक से बच्चे क्यों हंगामा कर रहे हैं, कमोशन फैला रहे हैं।
ठीक है, ये देखिए कहानी स्टार्ट हो चुका है, The Ice Age Cometh. ये एक काल्पनिक कहानी है जिसमें साइंस फिक्शन है। साइंस के बारे में भी आप लोगों को नॉलेज लगेगा, नॉलेज पता चलेगा। और इसमें यह भी पता चलेगा कि जब आइस एज आएगा तब किस तरह के हालात लोगों के बीच में पैदा होंगे। ठीक है, चलिए आगे पढ़ते हैं। देखिए जहाँ जहाँ मेरा पेन जाएगा वहाँ वहाँ उस वर्ड का वो मीनिंग होगा, इसलिए ध्यान से देखें और ध्यान लगा के पढ़िए, बहुत एंजॉय आने वाला है। Dad, may we go down and play in the snow, asked Kavita. Kavita ने पूछा कि डैड क्या मैं गो डाउन नीचे जाऊं और बर्फ में खेलूं? स्नो, बर्फ, हेयर इन बॉम्बे, मुंबई, मुंबई में, बॉम्बे में बर्फ, हाउ इज इट पॉसिबल, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? क्योंकि मुंबई में तो हमेशा मौसम सेम एक सा रहता है, तो वहां पे बर्फ कैसे गिर सकती है? How is it possible? Rajiv got up quickly, Rajiv एकदम तेजी से उठा, and looked out of the window, और विंडो खिड़की के बाहर देखा। He stared in disbelief, disbelief, उसे भरोसा नहीं हो रहा था, एकदम बिना भरोसे के वो एकदम घूरा, स्टेयर घूरा। यस इट हैड स्नोड, हाँ बर्फ गिरा था। And there was a white carpet stretching between houses, और ऐसा लग रहा था कि घरों के बीच में, जो दो घर थे आमने सामने, उन घरों के बीच में व्हाइट कलर का कारपेट, कोई चटाई बिछा गया है। And suddenly he realised how abominably cold it was. अचानक से सडनली ही रियलाइज्ड, उसे महसूस हुआ कि हाउ एबोमिनेबली, कि कितना बुरी तरीके का ठंड था उस उस वक्त। The kid, the kids had two pullovers on, बच्चों के पास दो पुलोवर्स थे, स्वेटर थे। That was all they could lay hands on, और यही जो था वो उनके पास था, मिला जुला के दो ही स्वेटर थे और कुछ भी नहीं था, ना कोई कंबल था, ना आग जलाने की कोई व्यवस्था थी, क्योंकि मुंबई में तो आज तक कभी इतनी ज़्यादा ठंड पड़ी ही नहीं कि स्वेटर का, स्वेटर पहनने की ज़रूरत पड़े। हाँ, ये लोग कभी-कभी जाते थे शिमला, मनाली, ऊटी घूमने के लिए, तो वहाँ पर जो पहनते थे वही रखा हुआ था, तो वो उन बच्चों ने पहना था। Who in Bombay needs warm clothes anyway? Who in Bombay, किसे बॉम्बे में किसे नीड्स जरूरत होगी वार्म क्लोथ्स, गर्म कपड़ों की। कभी भी गर्म कपड़ों की क्यों जरूरत होगी किसी को?
When they had bought these in Ooty last year, जब ये ऊटी गए थे लास्ट ईयर तब इन लोगों ने ये खरीदा था। Little did they imagine that they would find use for them, उन्हें लिटिल थोड़ा सा भी उन लोगों ने इमेजिन नहीं किया था कि उन लोगों को इनका यूज पड़ेगा, कभी भी स्वेटर पहनने की जरूरत पड़ेगी। No don't don't go down, नीचे मत जाना, रिप्लाइड राजीव, राजीव ने कहा। शिवरिंग विथ कोल्ड, ठंड से ठिठुरते हुए राजीव ने कहा कि नहीं नहीं, डोंट गो डाउन, नीचे मत जाओ। He however relented as he wrapped a shawl tightly around him. He however, he वह हालांकि अंत में रिलेंटेड, जब वो कोमल पर गए, नरम पर गए, जब वो मान गए कि हाँ बहुत ज़्यादा ठंड है, तब ही रैप्ड, उन, उन, उसने लपेट लिया, राजीव ने एक शॉल, एक शाल, शॉल लपेट लिया टाइट से अपने चारों तरफ। We will all go to the terrace instead, इसके बदले में, नीचे जाने के बदले में हम लोग टेरेस पे चलेंगे, छत पे चलेंगे। But put on your socks and shoes, लेकिन तुम लोग अपने मोजे और जूते पहन लो। Pramod and Kavita ran ahead while Rajiv found a thicker shawl for himself. Rajiv उन लोगों के लिए कोई मोटा शॉल खोजते, इससे पहले प्रमोद और कविता दौड़ पड़े आगे आगे। How he wished they had a heater, काश उन लोगों के पास, how he wished they had a heater, काश उन लोगों के पास कोई हीटर होता। इवन अ कोल स्टोव, कोई कोयला वाला स्टोव होता, would have been welcome in the bitterly cold room, इतने ठंडे, ठंड भरे रूम में एकदम वेलकम था, उस स्वागत था उस स्टोव का, कोयले के स्टोव का या हीटर का। This snowfall had come as a climax to the changing climate of the last week. Last week, पिछले सप्ताह में क्लाइमेट चेंज हुआ था, कुछ पर्यावरण में कुछ परिवर्तन होता है, जैसे हमारे यहाँ अभी, अभी जो है गर्मी का मौसम आया है, उसके बाद धीरे धीरे पर्यावरण चेंज होगा, क्लाइमेट चेंज होगा, तो फिर बरसात का मौसम आएगा, फिर धीरे धीरे क्लाइमेट चेंज होगा तो ठंड का मौसम आएगा। तो पिछले महीने में जो थोड़ा क्लाइमेट में चेंज आया है उसके क्लाइमेक्स के रूप में ये स्नोफॉल हुआ है, ठीक है। ये एकदम लास्ट में जो आता है क्लाइमेक्स, उसमें ये आया है। नॉर्मली, नॉर्मली क्या होता है, द बॉम्बेआइट, जो बॉम्बे के लोग होते हैं, बॉम्बेआइट, बॉम्बे के लोगों को बॉम्बेआइट कहा जाता है, जैसे बिहार के लोगों को बिहारी कहा जाता है।
तो the Bombayite complains of a cold wave when the mercury dips to 15 degree Celsius. ये जो बॉम्बे के लोग हैं वो कोल्ड वेव के लिए कंप्लेन करते हैं कि ठंडी वेव चल रही है जब पारा जो है, मर्क्यूरी मतलब पारा, जब 15 डिग्री सेल्सियस के नीचे चला जाता है। अभी हम लोगों का जो गर्मी है हम लोगों के यहाँ वो 34 डिग्री से 35 डिग्री, 36 डिग्री सी है, सी होता है सेल्सियस, या 40 डिग्री भी पहुंच जाता है। तो जब वहाँ पर 15 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जाता है तब वहाँ पर कोल्ड वेव चलता है। यस्टरडे, कल, बीता हुआ कल, जिस दिन ये बर्फबारी हुई थी, स्नोफॉल हुआ था, उससे एक दिन पहले yesterday it had reached 5 degree during day time. Day time में दिन के समय 5 डिग्री सेल्सियस चला गया था। टचिंग 0 एट नाइट, रा, रात में तो 0 डिग्री सेल्सियस चला गया था। This changes of weather was totally unexpected. ये जो वेदर में, वेदर मतलब एक दिन का मौसम, दो दिन का मौसम को वेदर कहते हैं, और लंबे समय के लिए 3 महीना, 2 महीना या 1 महीना का जो पूरा मौसम होता है उसको सीजन कहा जाता है। तो वेदर मतलब थोड़े समय के लिए जो मौसम होता है, क्लाइमेट, वातावरण में परिवर्तन होता है, उसको वेदर कहते हैं। तो ये जो वेदर में जो परिवर्तन हुआ था ये टोटली अनएक्सपेक्टेड था, कोई एक्सपेक्ट नहीं कर सकता था कि इस तरीके से बॉम्बे में बर्फबारी होगी। Even the pandits had been flummoxed. ये पंडित जो पंडित लोग जो थे वो भी बेचैन हो गए कि ये क्या हो गया, कोई अनुमान नहीं लगा सकता था। Where was this going to lead, ये आखिर आगे कहाँ तक जाने वाला था, ये ठंड आखिर कहाँ तक बढ़ने वाला था। Come on dad, called Pramod from the head of the terrace stairs. Terrace की सबसे ऊपरी वाली सीढ़ी पर चढ़ करके प्रमोद चिल्लाया, आ जाओ dad. They enjoyed the luxury of being owners of the apartment block and had the top floor and the terrace to themselves. वे लोग एंजॉय कर रहे थे। किस चीज़ का एंजॉय कर रहे थे? उन लोगों को जो लग्जरी थी, लग्जरी मतलब जो जो विलासिता थी, जो एडवांस उन लोगों को मिला था कि वो लोग एक ऐसे अपार्टमेंट का ओनर थे, मालिक थे, जो सबसे ऊपर में था, टॉप फ्लोर पे था, उसके पास एक छत था, टेरेस था, ठीक है। तो और बाकी लोगों के पास तो छत था नहीं, तो वो बस खिड़की से देख सकते थे, लेकिन इन लोगों के पास छत था तो ये छत पे चढ़ के पूरा शहर देख सकते थे। I am coming, मैं आ रहा हूँ, बट फॉर गॉड सेक, लेकिन भगवान के लिए टेक केयर, ध्यान रखना। इट मे बी स्लिपरी, वो स्लिपरी हो सकता है। Rajiv called back as he lumbered up the step steps. जैसे ही लड़खड़ाते हुए, लंबर मतलब लड़खड़ाना, तो जैसे ही वो सीढ़ी पर लड़खड़ाते हुए चढ़ रहे थे राजीव, तो उसने बच्चों को मना किया, चिल्लाया कि ये स्लिपरी हो सकता है, स्लिप कर सकता है। So be careful, take care, for God sake. How cold it must be the top. आखिर छत पे कितना ठंडा होगा। ओ my God. He overcame his concern as soon as he reached the top. जैसे ही वो एज सुन एज मतलब जैसे ही ही रीच्ड द टॉप, वो टॉप पर पहुंचे, ही ओवरकेम हिज कंसर्न, वो अपने उनका जो चिंता था वो एकदम सही हो गया। ओवर का मतलब जीतना, अपनी चिंता पर विजय प्राप्त कर ली, मतलब उनकी जो चिंता थी, जो कंसर्न थी, वो एकदम ठीक निकली। So breathtaking was the view, जो व्यू था, जो नज़ारा था, वो एकदम सांस रोक देने वाला था, दम घोट देने वाला था, ब्रीथ टेकिंग था। He thought he was looking at a Christmas card scene of a European town. उसने सोचा, राजीव ने सोचा कि वो एक क्रिसमस कार्ड जो होता है, क्रिसमस वाला कार्ड, जिस पर यूरोप में क्रिसमस ट्री रहता है, उस पर पूरा बर्फ लगा रहता है, बर्फ पड़ा रहता है, आप लोग देखे होंगे। यूरोपी, यूरोपी, यूरोप के जो शहर होते हैं वहाँ पर जिस तरीके से बर्फीला पूरा क्रिसमस ट्री सब घिरा रहता है, बर्फ से ढका रहता है, वैसा नज़ारा दिख रहा था यहाँ पर। Rather than the sweltering heat of Bombay. Bombay जहाँ पर स्वेल्टरिंग हीट होता है, जहाँ पर तपती गर्मी होती है, वहाँ पर इस तरीके का नज़ारा देखने को मिल रहा था। इवन द ट्रीज, जो ट्रीज थे, जो पेड़ थे, lining the avenues of the Hindi colony, उस कॉलोनी का नाम था हिंदी कॉलोनी, और उसके एवेन्यू में, एवेन्यू मतलब रास्ता होता है, और उस रास्ते पर जो रास्ते के किनारे किनारे लाइन से जो पेड़ लगे हुए थे हिंदी कॉलोनी में, वेयर कवर्ड इन वाइट, वो वाइट कलर से पूरे कलर हो चुके थे, एकदम कवर्ड हो चुके थे, ढक गए थे बर्फ से। The footpaths and streets were however, हालांकि जो फुटपाथ था, पैदल चलने वाला रास्ता, और जो गलियां थी, a mess of black and white because of the traffic, वहां पर कुछ गाड़ियां चल रही थी इसलिए वो ब्लैक एंड वाइट दिख रही थी। ब्लैक वो जो पिच पिचिंग था, रोड था वो, और वाइट बर्फ। The railway lines going past the Dadar station looked deserted. जो रेलवे लाइन था जो दादर स्टेशन पर जा रहा था, दादर स्टेशन की तरफ, वो एकदम डेजर्ट लग रहा था, मरुस्थल की तरह लग रहा था, पूरा बर्फ ही बर्फ। आई बेट, मैं बाजी लगा सकता हूँ, मैं शर्त लगा सकता हूँ कि the central railways है पैक्ड अप, जो सेंट्रल रेलवे जो केंद्रीय रेल है वो एकदम बंद हो चुका होगा। They don't need much of an excuse, उन लोगों को ज़्यादा बहाने की जरूरत नहीं होती, थोड़ा बहाना मिलता है कि बस ट्रेन को एकदम लेट कर देते हैं या बंद कर देते हैं। ही मटर्ड टू हिमसेल्फ, वो खुद से बरबराया।
राजीव मटर किया कि हो सकता है जब ये दादर लोकल ट्रेन जब बंद हो गया तब तो सेंट्रल रेलवे वाला ट्रेन तो पक्का बंद ही हो गया होगा। I wonder what the western are doing. मुझे आश्चर्य होता है कि जो वेस्टर्न रेलवे है, जो पश्चिमी रेलवे है, वो लोग क्या कर रहे होंगे। एज if मानो in reply to his thoughts, ऐसा मानो कि उसके सोच के जवाब में, वो जो सोच रहा था अपने मन में, उसके जवाब में a local train went chugging, एकदम चग करते हुए, मतलब एकदम ट्रैक पर रेंगता हुआ, चगिंग मतलब रेंगना, रेंगता हुआ ट्रैक पर, passed on the track towards Mahim, Mahim की तरफ, माहिम शहर का नाम है, बॉम्बे के शहर, तो माहिम की तरफ वो चग करता हुआ, चगिंग करता हुआ एक वेस्टर्न रेलवे जा रहा था। उसके जवाब में जब ये सोचा तो ऐसा लगा कि जवाब देते हुए वो ट्रेन गुजरा वहां से। Rajiv thoughts went back to the bet that he had made five years ago. Rajiv ये सब सोच ही रहा था कि लेकिन उसकी जो सोच थी वो वेंट बैक, पीछे चली गई। कितनी पीछे चली गई? पांच साल पीछे, फाइव इयर्स अगो, पीछे, पांच साल पीछे चली गई। टू the बेट, उस शर्त की तरफ चली गई, दैट ही हैड मेड, जो उसने लगाई थी पांच साल पहले, जो उसने शर्त लगाई थी वो अचानक से इसको याद आ गई राजीव को। It had sounded such a safe bet then. It had sounded, ऐसा मालूम होता था कि ये कितना सेफ शर्त था, कितना सुरक्षित शर्त था जीतने का। Would it snow in Bombay, क्या बॉम्बे में कभी बर्फ गिरेगी? अभी हम, मैं अगर आप लोगों से पूछूं, क्या बिहार में कभी ऐसी बर्फबारी हो सकती है कि पूरा पेड़ पौधा बर्फ से ढक जाए, जमीन जो भी है बर्फ से ढक जाए, सारे पेड़ पौधे वाइट हो जाएं? और अगर मैं आपसे शर्त लगाऊं कि क्या ऐसा कभी हो सकता है बिहार में, तो आप आराम से शर्त लगा सकते हैं, क्योंकि इसका ये कितना सुरक्षित बेट है, कितना सेफ बेट है, क्योंकि ऐसा कभी हो ही नहीं सकता, ऐसा हम मानते हैं, ऐसा राजीव भी मानता था कि would it snow in Bombay, क्या बॉम्बे में कभी बर्फबारी होगी? वसंत हैड आस्क्ड, ये वसंत कौन थे अभी आप लोगों को आगे कहानी में पता चलेगा कि जब वसंत ने राजीव से पूछा था कि क्या बॉम्बे में कभी बर्फ गिरेगा, तो it had replied, he had replied, Rajiv ने जवाब दिया था कि नेवर, कभी नहीं। And Vasant had argued confidently, और वसंत ने तर्क किया था, तर्क वितर्क बात की थी पूरे कॉन्फिड-, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, कॉन्फिडेंटली, पूरा एकदम एकदम भरोसे के साथ कि it will happen within ten years, दस साल के अंदर, विद इन मतलब के अंदर, दस साल के अंदर ऐसा होगा। And now it had happened, और अब ये हो चुका था, पांच साल के ही अंदर हो चुका था, विद इन फाइव ईयर्स, पांच साल के, दस साल तो दूर की बात, पांच साल के अंदर हो चुका था। ये कहानी का एक पार्ट है। अब हम लोग चलेंगे अगले पार्ट पर।
अब ये पार्टी के दिन की बात हो रही है कि जिस दिन इन लोगों ने बेट लगाई थी, शर्त लगाई थी कि बॉम्बे में कभी भी बारिश नहीं हो सकती है, तो किस तरीके से शर्त लगी थी वो इसमें इस पार्ट में दिखाया गया है। ठीक है, तो अब पार्टी का माहौल है और पार्टी चल रही है और किस तरीके से बात होती है वसंत के साथ। जो वसंत जो है वो एक रेप्यूटेड बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, ठीक है, जो इन्वायरमेंट पर रिसर्च करते हैं, वातावरण पर रिसर्च करते हैं, उनके साथ शर्त लगी थी। तो चलिए पढ़ते हैं। It was at a party hosted by Indian ambassador in Washington that he had met Vasant. Professor Vasant Chitnis, that is, who had come on a lecture tour of the United States. United State का कोई लेक्चर टूर हुआ था। लेक्चर टूर मतलब बहुत सारे साइंटिस्ट एक जगह जमा होते हैं और सारे मिलकर के लेक्चर देते हैं यूनाइटेड स्टेट का। तो उसी में वसंत चितनिस जो प्रोफेसर हैं, इंडिया के ही थे, ये इंडिया के ही हैं, तो ये आए हुए थे। और ये जो था ये एक पार्टी था, किसके द्वारा? इंडियन एम्बेसडर के द्वारा पार्टी दी गई थी, इंडिया के राजदूत के द्वारा, एम्बेसडर इन वाशिंगटन। वाशिंगटन में, ये एक शहर का नाम है, देश का नाम है। That he had met Vasant, जहां पर ये वसंत से मिला था। कौन? Rajiv. The ambassador had invited some leading scientist from Washington DC. जो वह एम्बेसडर थे, जो एम्बेसडर राजदूत, इन्होंने जो वाशिंगटन डीसी के जो लीडिंग साइंटिस्ट थे, जो जो ऊंचे, जो बड़े वैज्ञानिक थे, उन लोगों को उस एम्बेसडर ने, राजदूत ने इनवाइट किया था। Maryland and Virginia besides a few journalists. Washington DC के साइंटिस्ट, मैरीलैंड के साइंटिस्ट एंड वर्जीनिया के साइंटिस्ट, ये सारे शहरों के नाम हैं। बिसाइड्स अ फ्यू जर्नलिस्ट, और कुछ जर्नलिस्ट पत्रकार जो उन लोगों का इंटरव्यू लेंगे वो लोग भी इसके अलावा, बिसाइड्स मतलब इसके अलावा कुछ कुछ जर्नलिस्ट भी वहां पर पहुंचे थे। Rajiv was there in the latter category, और राजीव जो था वो दूसरे लेटर मतलब दूसरे बाद वाले कैटेगरी में आता था, मतलब वो जर्नलिस्ट था, साइंटिस्ट नहीं था। Amidst the usual round of gossip, जो यूजुअल मतलब सामान्य गॉसिप जो चल रही थी, गपशप का राउंड चल रहा था, उसके बीच में both scientific and political, scientific गप भी चल रहे थे और पॉलिटिकल गप गप्पे भी चल रही थी। वसंत सैट क्वाइटली, वसंत चुपचाप बैठा हुआ था, बाय हिमसेल्फ, वो खुद। He was never one for parties and small talk, वो कभी भी पार्टी में या स्मॉल टॉक गॉसिप में वो रुचि नहीं लेता था। ही वॉज नेवर वन मतलब उसकी रुचि नहीं थी पार्टीज में और छोटे छोटे बातों में, गॉसिप में, गप्पों में। But dot dot dot.
लेकिन अब किसमें रुचि थी वो वही जाने। अब message was just now received on the teleprinter. Teleprinter पर, टेलीप्रिंटर जिसमें से मैसेज आते हैं, ठीक है, अभी तो हम लोगों का व्हाट्सअप आ चुका है, तो उसी उसी तरीके से उस ज़माने में टेलीप्रिंटर पर मैसेज आते थे, तो टेलीप्रिंटर पर एक मैसेज रिसीव होता है। Vesuvius has erupted again, Vesuvius फिर से इरप्ट हो चुका है, फूट पड़ा है। बता दें कि जो विसुवियस जो है वो एक ज्वालामुखी पहाड़ है, मतलब एक बहुत बड़ा पहाड़ है जिसमें से ज्वालामुखी फूटता है। सत्रह हजार साल पहले ये पहली बार फूटा था और अंतिम विस्फोट जो है वो 1944 ईस्वी में, 1944 में इसमें से ज्वालामुखी निकली थी। मतलब पहली बार जो इसमें से ज्वालामुखी निकली थी वो आज से सत्रह हजार साल पहले, और जो लास्ट वाला ज्वालामुखी निकला था वो 1944 में। इसमें से ज्वालामुखी निकलता है, ज्वालामुखी में अंदर से बहुत सारे लावे निकलते हैं और एकदम अजीबोगरीब पदार्थ सब निकलते हैं जो वातावरण के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है और घातक होता है। और ये जो पहाड़ है विसुवियस, ये इटली में है। तो एक ऐसा मैसेज आया कि जो विसुवियस है वो फिर से फूट पड़ा है, उसमें से फिर से ज्वालामुखी निकला है। A correspondent rushed in excitedly, एक संवाददाता, कॉरेस्पॉन्डेंट रश्ड मतलब एकदम दौड़ता हुआ आया, एक्साइटेडली एकदम एक्साइटेड के साथ, एकदम उत्तेजना के साथ आया कि विसुवियस फिर से फूट पड़ा है, ज्वालामुखी इसमें से फिर से निकला है और ये बहुत बड़ा ज्वालामुखी पहाड़ है। मतलब ये सही में आप गूगल पर देख सकते हैं, ये काल्पनिक नहीं है, ये रियल में है, ठीक है। तो विसुवियस जब फूटा था तो इसने अगल बगल के शहरों को तबाह करके रख दिया था। My God, oh my God, हे भगवान, this is the fourth volcano to come alive in three months. तीन महीने में ये चौथा ज्वालामुखी है जो फूटा है, जिंदा हुआ है। Look, looks like mother earth has an upset stomach, remarked Rajiv to Vasant. Rajiv ने वसंत को कहा, ये चुपचाप बैठे हुए थे अपना, तो राजीव ने कहा कि ऐसा लगता है, लुक्स लाइक, ऐसा लगता है कि mother earth has an upset stomach, कि जो माँ धरती माँ है उसका जो पेट है वो गड़बड़ा गया है, उसके पेट से कुछ गंदगी निकल रही है। We should be worried more about her covering than her stomach, Vasant replied shortly. अब जो नहीं बोलते हैं वो जब भी, जो कम बोलते हैं वो बम बोलते हैं, मतलब जो कम बोलते हैं उनके बातों में दम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर राजीव जब ये बात सुने तो राजीव ने एकदम छोटा सा उनको जवाब दिया कि we should be worried more about her covering. हमें धरती का जो कवर है, मतलब धरती जो चारों तरफ से घिरी हुई है, जिस वातावरण से, जिस वायुमंडल से घिरी हुई है, उसके बारे में हमें ज़्यादा चिंता करनी है उसके पेट से। पेट के बजाय आप उसके वायुमंडल की चिंता करें, क्योंकि पेट तो ठीक हो जाएगा, वायुमंडल जो उसका कवर है, जो उसका चारों तरफ है, सतह है, वो कैसे ठीक होगा। What do you mean, asked Rajiv. Rajiv ने पूछा कि क्या आपका, आपका मतलब क्या है। एक आम इंसान तो यही सोचेगा ना कि धरती मैया की जो पेट है वो खराब हो चुका है, तो हमें उसके बारे में चिंता करनी चाहिए। लेकिन एक प्रोफेसर क्या सोच रहा है कि हमें उसके वायुमंडल की चिंता ज़्यादा करनी चाहिए। Yes Vasant, come out with it, added a professor from the University of Mary Maryland. Maryland के यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर थे, उन्होंने ऐड किया, उन्होंने भी अपनी बात जोड़ी कि हाँ Vasant, come out with it, इसको थोड़ा और एक्सप्लेन करो, इसको थोड़ा और समझाओ कि ये स्पष्ट करो। कम आउट मतलब स्पष्ट करना कि ये क्या है, तुमने ऐसी बात क्यों की कि हमें पेट के बजाय उसकी कवरिंग की चिंता करनी चाहिए। वेल, ठीक है। व्हेन अ वॉल्केनो इरप्ट्स, जब एक वॉल्केनो, जब एक ज्वालामुखी इरप्ट होता है, फूटता है, not everything falls down on the earth, सब कुछ धरती पर नहीं गिर जाता। ज्वालामुखी से निकलने के बाद सब कुछ धरती पर नहीं गिर जाता है। सम इजेक्टा, कुछ जो इजेक्टा है, इजेक्टा का मतलब होता है जो कुछ गंदगी है ज्वालामुखी से निकलने वाला, कुछ द्रव्य जो है, कुछ चीजें जो हैं वो गेट इनटू द एटमॉस्फेयर, वो वातावरण में चला जाता है। इट डिपेंड्स हाउ मच, ये डिपेंड करता है कि कितना वातावरण में जा रहा है और कितना धरती पर गिर रहा है, लेकिन वातावरण में जाता ही जाता है, सब कुछ धरती पर नहीं गिर जाता। Four, beyond a certain limit, तो इससे क्या होगा कि बियॉन्ड अ सर्टेन लिमिट, जब एक सर्टेन लिमिट से, एक निश्चित सीमा से, एक निश्चित हद से ज़्यादा, बियॉन्ड मतलब उससे ज़्यादा, उससे परे, it may upset the balance of nature, ये नेचर के बैलेंस को अपसेट कर सकता है, ये नेचर का जो बैलेंस है, प्रकृति का जो संतुलन है, इसको बिगाड़ सकता है। जब ज़्यादा मात्रा में वॉल्केनो से निकलने वाला जो इजेक्टा है, जो द्रव्य है, वो वातावरण में जब पहुंचेंगे धरती पर गिरने के बजाय, तब ये नेचर के बैलेंस को अपसेट कर देगा, गड़बड़ा देगा। आई फियर, मुझे डर लगता है, that we are already close to that limit, कि हम लोग लगभग उस लिमिट के क्लोज हैं, नज़दीक हैं। इफ नॉट बियॉन्ड इट, अगर हम उससे ज़्यादा नहीं तो उसके नज़दीक हम लोग जरूर पहुंच चुके हैं। वसंत रिप्लाइड ग्रेवली, वसंत ने पूरे एकदम गंभीरता के साथ, ग्रेवली एकदम गंभीरता के साथ जवाब दिया। Upset the balance of nature, nature के बैलेंस को अपसेट कर देगा। What will the implications be, An American reporter pulled out his pad sensing a story. एक स्टोरी जानने के लिए, पत्रकारों का तो काम ही होता है टांग खींचना ताकि कुछ ना कुछ उसके मुंह से निकले। तो एक स्टोरी सेंस करते हुए कि आपको ये स्टोरी सुनाएगा, तो स्टोरी सेंस करते हुए एक अमेरिकन रिपोर्टर ने उसका, उसकी टांगे खींची वसंत की, कि इसके जो इम्प्लीकेशंस हैं, इसका जो असर होगा वो क्या होगा। Looking him squarely in the eyes, तिरछी निगाहों से उसको देखते हुए वसंत काउंटर्ड, वसंत ने काउंटर किया, जवाब दिया कि इसके असर की बात कर रहे हो, सपोज इसका असर ये होगा कि सपोज करो, मान लो कि आई से दैट, कि मैं तुमसे कहूं कि you may have to shift your capital from Washington DC to Honolulu. मैं तुमको कहूं कि तुम अपनी राजधानी वाशिंगटन डीसी से होनोलुलु शिफ्ट कर लो, तब तुम्हें कैसा लगेगा। होनोलुलु ये शहर का नाम है। Why should that be necessary, ask the reporter. Reporter ने कहा कि ये जरूरी क्यों होगा कि मुझे अपनी राजधानी शिफ्ट करनी पड़े। Since you reporters don't like riddles, लेकिन बात यह है, चूंकि बात यह है कि तुम रिपोर्टर्स लोग जो है वो रिडल्स समझते नहीं हो, जो घुमा घुमावदार बातें जो होती है, जो रिडल, जो पहेलियां होती है, वो तुम लोग समझने के लिए तैयार नहीं होते हो। ठीक है, तो इसमें मेरी क्या गलती है। I will give you the answer too, लेकिन फिर भी मैं तुमको आंसर दूंगा। रिप्लाइड वसंत स्माइलिंगली, स्माइल करते हुए वसंत ने रिप्लाई किया कि कोई बात नहीं है, फिर भी मैं तुमको जवाब दूंगा। With a minor ice age coming up, एक छोटा सा आइस एज आ रहा है, एक हिमयुग आ रहा है। You will have to evacuate these northern cities like New York, Chicago and even Washington. तुम लोगों को इवैक्यूएट करना पड़ेगा, खाली करना पड़ेगा ये जो नॉर्दर्न सिटीज हैं, ये जो उत्तरी शहर हैं, New York, Chicago and Washington, इन सारे शहरों को खाली करना पड़ेगा तुम लोगों को। Before he could elaborate further, the discussion was interrupted by the arrival of a VIP from the State Department. State Department से, राज्य डिपार्टमेंट से एक वीआईपी के पहुंचने की वजह से ये जो डिस्कशन था, ये जो वार्तालाप थी, ये इंटरप्ट हो गई, बीच में बंद हो गई, आगे नहीं बढ़ सकी। बिफोर ही कुड इलेबोरेट, इससे आगे कि वो इलेबोरेट करते, ये इसको समझाते, उससे पहले ही ये बातें रुक गई। द कन्वर्सेशन बिकेम जनरल, जो कन्वर्सेशन है, जो बात है, वो एकदम सामान्य बात हो गई, ये बात बदल गई। But Rajiv wanted to probe Vasant further, लेकिन राजीव जो है वो वसंत को आगे बोलने के लिए प्रोब करना चाहते थे, आगे छानबीन करना चाहते थे कि आगे क्या होने वाला है, क्या ये वसंत क्या बोल रहे हैं, कि क्या बताना चाह, चाह रहे हैं। एट द नेक्स्ट, उसके बाद the available opportunity he button holed him and came to the point.
उसके बाद द अवेलेबल अपॉर्चुनिटी, जो अपॉर्चुनिटी जो अवसर मिला उसको, राजीव को, ही बटन होल्ड हिम, उसने उनका ध्यान खींचा। बटन होल्ड मतलब ध्यान खींचना, तो उसने वसंत का ध्यान खींचा। And came to the point, और पॉइंट पर आया। You have the reputation of backing all your claims with solid proofs. क्या तुम्हारे पास जो तुम आपने जो ये क्लेम किया है कि जो ice age minor ice age आने वाला है, तो आप जो है आप अपने क्लेम को बैकिंग करने के लिए, अपने क्लेम को समर्थन करने के लिए सॉलिड प्रूफ्स का रेपुटेशन है आपको। रेपुटेशन मतलब आपके पास सॉलिड प्रूफ्स हैं। But wasn't that remark about ice age somewhat far fetched, मतलब ये जो but wasn't that remark about ice age somewhat far fetched, ये जो आइस एज है ये फार फेच्ड मतलब हिचकिचाने वाला है। आपने जो बयान दिया तो क्या वो बयान जो है, ये जो रिमार्क है, ये जो बात है आइस एज के बारे में, तो वो क्या काफ़ी हद तक, समवॉट मतलब कुछ हद तक, बहुत ज़्यादा वो हिचकिचाने वाला नहीं है। फार फेच्ड मतलब हिचकिचाना, हिचकिचाने वाला बात नहीं है वो। I am of course not in your field, हाँ मैं आपके फील्ड में नहीं हूँ। ये राजीव उसको बोल रहा है, वसंत को जो प्रोफेसर है उनको बोल रहा है कि हाँ बिल्कुल मैं आपके फील्ड का नहीं हूँ, मुझे साइंस वगैरह मुझे नहीं पता, but my impression was that we won't have another ice age for thousands of years. लेकिन मेरा जो इम्प्रेशन है वो ये था कि हमें हजारों साल तक कोई भी आइस एज का सामना नहीं करना पड़ेगा, unless of course the conventional wisdom. हाँ बिल्कुल, ये जो स्वीकृत सिद्धांत जो लोगों ने दिया है, जो वैज्ञानिकों ने दिया है कि हजारों सालों तक, हजारों साल के बाद आइस एज आता है, ठीक है, तो अभी हम लोग आइस एज से हजारों साल दूर हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है। इज रॉन्ग रिप्लाइड वसंत, की मेरी बात गलत थी, मैंने जो रिमार्क दिया है कि आइस एज आने वाला है तो इज रॉन्ग, क्या वो गलत है? Helping himself to some papadum, कुछ पापड़ खाते हुए वसंत ने कहा कि क्या मेरी बात गलत है? I can prove that with the delicate balance we find our present ecosystem in. I can prove, मैं प्रूव कर सकता हूं दैट वो विद द डेलिकेट बैलेंस, ये जो डेलिकेट बैलेंस है, ये जो संतुलन है, नाजुक संतुलन जो है हमारे इकोसिस्टम का, जो प्रेजेंट इकोसिस्टम है हमारा, जो प्रेजेंट इकोसिस्टम है उसका जो ये जो नाजुक संतुलन है, the disaster can come within ten years, दस साल के अंदर डिजास्टर जो है मतलब आपदा जो है, आफत आने वाली है, इसको मैं प्रूव कर सकता हूं। But mister Shah you don't have to worry, लेकिन मिस्टर शाह, ये राजीव को बोल रहे हैं, पत्रकार जो हैं इसको बोल रहे हैं कि मिस्टर शाह आपको वरी करने की जरूरत नहीं, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, you are safe in Bombay, आप बॉम्बे में सेफ हैं, चिंता करने की जरूरत तो इन लोगों को है, न्यूयॉर्क, शिकागो, वाशिंगटन लोगों को।
आप बॉम्बे में सेफ हैं। Plus minus twenty degrees belt of latitude और on the equator should be okay. Equator के नज़दीक अगल बगल में जो प्लस माइनस बीस डिग्री ऊपर या बीस डिग्री नीचे का जो लैटिट्यूड का जो क्षेत्र है, जो अक्षांश रेखा का जो क्षेत्र है प्लस माइनस बीस डिग्री का, इक्वेटर मतलब जहाँ इक्वेटर मतलब विषुवत रेखा, बीच वाली रेखा, वहाँ पर आप लोग सेफ हैं। देखिए, आप लोगों को विषुवत रेखा पता होनी चाहिए, अक्षांश रेखा, लैटिट्यूड और देशांतर रेखा, लॉन्गिट्यूड पता होना चाहिए, और पोल, उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव पता होना चाहिए। आप लोगों को पता होगा कि जो पृथ्वी का सबसे ऊपरी हिस्सा है और जो सबसे निचली हिस्सा है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, वहाँ पर बर्फ जमा हुआ है, ठीक है, और वहाँ पर कोई भी कुछ भी नहीं है, वहाँ पर बर्फ ही बर्फ है क्योंकि वहाँ पर धूप नहीं पहुँचता। तो ऊपर का जो उत्तरी ध्रुव के नज़दीक का जो हिस्सा है और दक्षिणी ध्रुव का जो नज़दीक का हिस्सा है, वो वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ता है क्योंकि वहाँ पर धूप कम पड़ता है। लेकिन पृथ्वी का जो बीचों बीच वाला हिस्सा है, जिसे हम लोग इक्वेटर कहते हैं, विषुवत रेखा या मध्य रेखा, भूमध्य रेखा कहते हैं, धरती का मध्य व बीच वाला रेखा इक्वेटर, वहाँ पर धूप डायरेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो उसके अगल वहाँ पर जो जो देश है और उसके अगल बगल का जो देश है, तो वहाँ पर गर्मी ज़्यादा पड़ती है, तो वहाँ पर चिंता करने की ज़रूरत ज़्यादा नहीं हो क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा ठंडी नहीं पड़ सकती है, ठीक है। तो इसलिए बोल रहे हैं कि आपका जो इंडिया पूरा, हमारा पूरा इंडिया ही इक्वेटर के अगल बगल में है, ठीक है। तो आप लोग मैप में जाइए और देखिए, पढ़िए, समझिए कि लॉन्गिट्यूड, लैटिट्यूड और पोल्स क्या होता है और इक्वेटर क्या होता है, कहाँ पर ठंड ज़्यादा पड़ती है, कहाँ पर ठंड कम पड़ सकती है। तो बोल रहे हैं कि इक्वेटर का जो, अ, प्लस माइनस जो डिग्री है, ट्वेंटी डिग्री के अगल बगल का क्षेत्र, तो वो ठीक हो सकता है, वहाँ पर इतनी ज़्यादा ठंड नहीं पड़ेगी कि वहाँ पर लोग मरने लग जाएं ठंड से, ठीक है। तो आप लोग बॉम्बे में सेफ हैं, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। If, if I have retained a few items from my heavily stuffed course of school geography, school, मेरे स्कूल का जो जियोग्राफी का जो बुक है उसमें से अगर मुझे कुछ याद आ रहा है, one of them is the latitude of Bombay. उसमें से मुझे सबसे ज़्यादा याद है जो बॉम्बे का जो लैटिट्यूड है वो about 19 degree north, pretty close to the limit of your belt. वो 90 डिग्री नॉर्थ है, ठीक है। बॉम्बे का जो, उम, लैटिट्यूड है वो आपके बेल्ट के एकदम लिमिट पर है, वहाँ पर भी ठंड पड़ेगी लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं पड़ेगी। So we Bombayites would have to face a real cold wave. इसलिए जो हम बॉम्बेआइट्स हैं, जो बॉम्बे के लोग हैं, उन लोगों को कोल्ड वेव, बहुत ज़्यादा कोल्ड वेव मतलब ठंडी, ठंड बड़ा एकदम कड़कता लहर, जो समुद्री लहर है उसका सामना करना पड़ सकता है। विद स्नोफॉल, और बर्फ भी गिर पर गिर सकती है, एंड ऑल that, और यही सब होगा, ठंडी लहर होगी, बर्फ गिरेगा, ये सब। I should say that we are being let off easily, chuckled Vasant. Vasant ने चकल किया, मुस्कुरा करके कहा कि ये जो मतलब हमें आसानी से हम लोग उससे छुटकारा पा सकते हैं। ठीक है, वसंत ने कहा कि हम लोग आसानी से उस चीज़ से छुटकारा पा सकते हैं, तो ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एकदम थोड़ा मुस्कुराते हुए कहा, I can't believe it, मैं ये भरोसा नहीं कर सकता। Snowfall in Bombay within ten years, दस साल के अंदर बॉम्बे में स्नोफॉल, इम्पॉसिबल, हो ही नहीं सकता। Here I will bet this ten dollar note against the dime from you that it won't happen. I will bet, मैं शर्त लगा सकता हूं, मैं शर्त लगाऊंगा, दिस टेन डॉलर नोट, जो दस डॉलर का नोट है इस पर कि आपने जो against a dime for from you that it won't happen, ये नहीं होगा। आपने ये जो डाइम दिया है, ये जो दावा किया है, डाइम मतलब दावा, आपने जो दावा किया है, तो मैं इस, इस दावे के खिलाफ अगेंस्ट में मैं शर्त लगा सकता हूँ दस डॉलर का कि ये नहीं होने, इट वोंट हैपन, ये नहीं होगा। Surely these odds are generous, क्या वाकई में ये जो ऑड्स हैं, ये जो, ये जो विषमताएं हैं, मतलब ये जो बाधाएं हैं, ये इतनी ज़्यादा प्रचुर हैं, ये होगी। Rajiv pulled out a ten dollar note, Rajiv ने टेन डॉलर का, दस डॉलर का नोट निकाला और बोला कि ये सब मैं शर्त लगाने के तैयार हूं, ये इतना ज़्यादा भी प्रचुर मात्रा में ये जो बाधाएं हैं ये नहीं आ सकती है। I am afraid they are too generous in my favour, मुझे डर लग रहा है, ये वसंत बोल रहे हैं कि मुझे डर लग रहा है कि ये जो बातें हैं ये मेरे फेवर में बहुत ज़्यादा हैं, टू जेनरस, ये मेरे फेवर में बहुत ज़्यादा हैं बातें। I don't accept bets on certainties, Vasant बोलते हैं कि जो सर्टेनिटीज़ हैं, जो बातें फिक्स्ड हैं, होनी ही होनी है, जो बातें सच है उस पर मैं बेट नहीं लगाता, मैं जीती हुई बाजी नहीं खेलता। Mister journalist, you will lose your ten dollar for sure. Mister journalist, आप अपना दस डॉलर पक्का खो दोगे, लूज कर जाओगे, हार जाओगे। ठीक है, तो मैं तो लगाऊंगा नहीं। Let us exchange our cards instead, इसके बदले में हम लोग अपना एक दूसरे का कार्ड जो है वो एक्सचेंज कर लेते हैं। Here I will write today's date on my card, मैं अपने कार्ड पर आज का डेट लिख देता हूँ। यू डू लाइकवाइज, तुम भी वैसा करो। इफ विद इन टेन ईयर्स, अगर दस साल के अंदर इट स्नोज इन बॉम्बे, अगर बॉम्बे में बर्फबारी होती है, you simply return this card to me with an admission that you lost, तो तुम सिंपली ये कार्ड मुझे लौटा दोगे और इस एडमिशन के साथ ये स्वीकार करते हुए कि तुम हार गए और ये जो तुम मेरा कार्ड ले रहे हो ये कार्ड मुझे लौटा देना, अगर दस साल के अंदर बॉम्बे में बर्फबारी नहीं हुई तो।
I will do likewise if I lose. और तुम भी अपना कार्ड दे दो, अगर ये ऐसा हुआ तो मैं भी वैसा ही करूंगा, मैं भी एक्सेप्ट कर लूंगा कि मैं हार गया हूं। While they were exchanging their card, जब वे लोग अपना कार्ड एक्सचेंज कर रहे थे, द होस्टेस अनाउंस्ड, तो होस्टेस ने, जो मेजबान थी, जो होस्टेस थी, उन लोगों ने अनाउंस, अनाउंस किया, come and enjoy special dessert prepared by our host. हमारे होस्ट के द्वारा हमारे गेस्ट के लिए जो स्पेशल डेजर्ट, जो स्पेशल जो मिठाइयाँ हैं, जो खाने हैं, वो जो प्रिपेयर किए गए हैं, उनका एंजॉय करते हैं। आइए। A huge ice cake was brought to the central table where the buffet had been laid out. जहाँ पर बुफे, बुफे सिस्टम आप लोग जानते होंगे, जहाँ पर लोग खुद लगा, खुद खाते हैं, बर्तनों में खाना लगा होता है, तो वही एक छोटा सा बुफे जो है, बुफे वहाँ पर रखा हुआ था सेंट्रल टेबल के बीच। तो और टेबल के बीच में एक बड़ा सा बर्फ का केक भी रखा हुआ था। Rajiv and Vasant both noted wryly that it was called the Arctic surprise. Rajiv और वसंत ने एकदम रायली मतलब व्यंग्यपूर्वक नोट किया कि इस, इसको आर्कटिक सरप्राइज कहा गया। ये जो बर्फ था उसको, ये जो पार्टी थी इसको आर्कटिक सरप्राइज कहा गया। The real surprise is coming to us in ten years, muttered Vasant. Vasant धीरे से बरबराया, मनी मन बरबराया कि असली सरप्राइज तो ये आइस केक जो था वो आर्कटिक सरप्राइज था, आइस केक, ठीक है, टेबल पर रखा हुआ था। तो वसंत अपने मन में बरबराया कि असली सरप्राइज तो बबुआ, बच्चों, लोगों, असली सरप्राइज तो दस साल के अंदर आने वाला है। Only it will not be so pleasant. हाँ, ये बहुत ज़्यादा प्लीजेंट नहीं होगा, सुखद नहीं होगा कि ताकि आप लोग एंजॉय कर सकें, ये बहुत ज़्यादा दर्दनाक होगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग अगला पार्ट पढ़ते हैं। ये पार्टी समझ लिए किस तरीके से बेट लगा था। अब फिर वापस आ जाते हैं राजीव और कविता के घर पे, राजीव के घर पे, जहाँ पर ये लोग बच्चे अपने बर्फ वाले गोले से खेल रहे हैं। और स्नोबॉल, एक बर्फ का गोला, थ्रोन बाय कविता, कविता के द्वारा जो फेंका गया, कविता ने फेंका, हिट राजीव, राजीव को लगी, and brought him back to the present, और उन्हें, उस राजीव को प्रेजेंट में, वर्तमान में लाया। ये खो गए थे अपने अतीत में, विचारों में। Yes, he had lost the bet, हाँ वह बेट बाजी हार चुके हैं। He will mail the card, वो उस कार्ड को मेल करेंगे। ही डिसेंडेड द स्टेप्स, वो सीढ़ियों से उतरे, डिसेंड मतलब उतरना। But when he took out the card from the desk, लेकिन जब उन्होंने टुक आउट निकाला, बाहर निकाला, द कार्ड, उस कार्ड को डेस्क से, the phone number on the card gave him a better idea. जो फोन नंबर लिखा हुआ था कार्ड पर, उसने उन्हें एक बेटर आइडिया दिया। Yes, he will mail the card as per the agreement, हाँ वो उस कार्ड को मेल करेंगे जैसा कि एग्रीमेंट हुआ था। But why not talk to him on the phone, तो क्यों ना एक बार फोन पर उनसे बात कर लिया जाए चितनिस से। ही कॉल द नंबर, उन्होंने नंबर कॉल किया, डायल किया, dial the number. Doctor Chitnis, he he asked, उन्होंने पूछा कि डॉक्टर चितनिस बोल रहे हैं। As the person at the other end responded, अगले पर्सन ने जो रिस्पॉन्ड किया, वसंत चितनिस स्पीकिंग, हाँ वसंत चितनिस स्पीक कर रहा हूँ, बोल रहा हूँ। May I know your name please, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ। I am Rajiv Shah, do you remember, मैं राजीव शाह हूँ, क्या आपको याद है। आवर बेट, यस, साइंटिस्ट आदमी कैसे भूल सकता है, उनकी मेमोरी इतनी तेज होती है। अच्छा हाँ, हमारी जो शर्त लगी थी, हाँ हाँ, I was thinking of you today, मैं तुम्हारे बारे में ही सोच रहा था। So you are conceding the bet, तो क्या तुम अभी भी उस बेट को स्वीकार करते हो। Rajiv could visualise Vasant smiling at the other end. Rajiv visualise कर रहे थे, उनके सामने एक नज़ारा विजुअल आ रहा था कि जो वसंत है, वसंत जो है साइंटिस्ट, वो अदर एंड दूसरे तरफ स्माइल कर रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। ऑफ कोर्स, हाँ बिल्कुल, but may I request half an hours interview with you, क्या मैं रिक्वेस्ट कर सकता हूँ कि एक आधे घंटे का हाफ एन आवर्स इंटरव्यू, एक आधे घंटे का इंटरव्यू आपके साथ हो जाए। व्हाट फॉर, किस लिए। I would like to know the scientific basis of your prediction. आपने जो ये प्रेडिक्ट किया था कि दुनिया जो है वो ठंड के कारण मरेगी, ये दुनिया ठंडी में ख़त्म हो जाएगी, बहुत ज़्यादा ठंड आएगा और इतना ठंड आएगा कि कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता है, और ऐसे जगहों पर ठंड आएगा, ठंडे ठंडे का महीना होगा जहाँ पर कोई कल्पना भी नहीं कर सकता, बॉम्बे में कोई बर्फ़ गिरने की सोच भी नहीं सकता है। तो इसका जो आपने जो प्रेडिक्शन किया है, ये जो आपने अनुमान लगाया है, उसका साइंटिफिक बेसिस क्या है, एक वैज्ञानिक आधार क्या है उसका। I want to publicise your theory, मैं आपके थ्योरी को, ये जो आपका आपकी थ्योरी है उसको मैं पब्लिसाइज करना चाहता हूँ, लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। जस्ट लाइक अ जर्नलिस्ट, एक जर्नलिस्ट की तरह। But it won't be any use whatsoever, खैर तुमको जो करना है करो, but it won't be of any use, ये किसी भी काम का नहीं होगा, जो कुछ भी है वो किसी भी काम का नहीं होगा। स्टिल फिर भी you are most welcome if you can make it to the institute by say 11 this morning. Still फिर भी यू आर मोस्ट वेलकम, तुम्हारा स्वागत है, if you can make it to the institute by, अगर तुम इंस्टीट्यूट आ सको बाय 11 दिस मॉर्निंग, इस मॉर्निंग में सुबह में 11 बजे तक अगर तुम यहाँ पे इंस्टीट्यूट पे आ सको तो ठीक है। राजीव एग्रीड, राजीव सहमत हो गया। As he began to shave, जैसे ही वो शेव करना शुरू किया, he switched on the radio, उसने रेडियो चालू की। A special bulletin was on, एक स्पेशल बुलेटिन जो है वो न्यूज़ चल रहा था। The whole of North India is reeling under unprecedented weather condition. जो पूरा का पूरा जो नॉर्थ इंडिया है, जो पूरा का पूरा जो उत्तरी भारत है, वो अनप्रेसिडेंटेड, ये जो अन अभूतपूर्व, मतलब ऐसा कभी हुआ ही नहीं था। ये जो वेदर कंडीशन है, ये जो मौसम की जो स्थिति है, परिस्थिति है, और वो इस तरीके की है जो अनप्रेसिडेंटेड है, वो आज तक कभी नहीं हुआ था, अभूतपूर्व है। उसके चपेट में, reeling under unprecedented weather condition, एक अभूतपूर्व, एक अभूतपूर्व वेदर कंडीशन के चपेट में पूरा का पूरा नॉर्थ इंडिया है। ठीक है। From west Rajasthan to the Bay of Bengal, Rajasthan के पश्चिमी से, वेस्ट राजस्थान से बंगाल की खाड़ी तक, and from the Himalayas to the Sahyadri ranges, ये जो केरल में सह्याद्री की जो श्रृंखलाएं हैं, पहाड़ हैं, हिमालय से लेकर के केरला तक पूरा का पूरा, देयर हैव बीन स्नोफॉल्स, बहुत ज़्यादा ही स्नोफॉल हुआ है, बर्फबारी हुई है, ऑफ वेरिंग इंटेंसिटीज, वेरिंग इंटेंसिटीज के साथ, अलग अलग तीव्रता के साथ स्नोफॉल हुआ है। कहीं पर बहुत ज़्यादा हुआ है, कहीं पर ज़्यादा हुआ है, कम तो हुआ ही नहीं है। It's simply impossible to estimate the number of casualties of men and cattle. It is simply impossible, ये इम्पॉसिबल है टू एस्टिमेट, अनुमान लगाना, एस्टिमेट करना, the number of casualties of men and cattle, ये जो इंसान, मेन और ये जो कैटल है, मवेशियों की जो कैजुअलिटीज़ हैं, जो दुर्घटनाएं हुई हैं, जो हानियाँ हुई है, जो लोग मरे हैं, जो क्षतियाँ हुई है, उसका अनुमान लगाना, उसका एस्टिमेट करना इम्पॉसिबल है। इतने ज़्यादा लोग और इतने ज़्यादा मवेशी मारे गए हैं। Several thousands of migratory birds were found dead. Several thousands, हजारों, कई हजार जो माइग्रेटरी बर्ड्स होते हैं, जो मौसम बदलने पर एक जगह से दूसरे जगह चले जाते हैं, वो तो अचानक से बर्फबारी हो गई, तो ये सब न्यूज़ में चल रहा है। Migratory birds were found dead and they were taken unaware by the rapid changes in climate. ऐसे न्यूज़ में बोला जाता है। जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, माइग्रेशन करते हैं, ठीक है, वैसे बर्ड फाउंड डेड, मृत पाए गए, as they were taken unaware, क्योंकि वो लोग अनअवेयर थे, जागरूक नहीं थे, by the rapid changes in climate. Climate में जो ये एकदम तीव्र गति के साथ ये जो चेंज आया, वो एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाए और हजारों की संख्या में बर्ड्स मारे गए हैं, जानवर और इंसान तो मारे ही गए हैं। Most of the crops are gone, अधिकांश फसल खत्म हो चुके हैं। The roads and rail tracks have become severely disrupted. जो रोड है और जो रेल ट्रैक्स हैं वो सीवर, सीवर मतलब एकदम बहुत भारी मात्रा में डिसरप्ट हो गए हैं, बहुत भारी मात्रा में एकदम रुक गया है, सब कुछ ठप हो गया है, गंभीर रूप से, सीवरली मतलब गंभीर रूप से बाधित हो चुका है। The prime minister and the state chief minister made helicopter surveys of the local regions. PM और सीएम जो हैं वो लोकल क्षेत्रों में, स्थानीय इलाकों में हेलीकॉप्टर से सर्वे कर रहे हैं। The prime minister has announced a special fund for combating the ravages of snow. जो ये जो स्नो की जो रेवेज हुई है, जो तबाही हुई है, जो बर्फ, बर्फ की जो ये तबाही है, उसको कम्बैट करने के लिए, उसके साथ मुकाबला करने के लिए एक स्पेशल फंड का अनाउंस किया है प्रधानमंत्री ने। Everybody is invited to donate generously to the fund. और सभी को इनवाइट किया गया है एकदम उदारतापूर्वक दिल खोल करके उस फंड में डोनेट करे ताकि जो जिन लोगों की क्षति हुई है उसकी भरपाई हो सके। Rajiv tried to switch on the other station, another station. Rajiv ने ट्राई किया कि दूसरे स्टेशन पर न्यूज़ लगाया जाए, but that too carried the same bulletin. दूसरे स्टेशन पर भी, न्यूज़ स्टेशन पर भी सेम बुलेटिन चल रहा था। Daddy come and watch the TV. Daddy आओ और टीवी देखो। There are pictures of snow everywhere, called out Kavita. Kavita ने बुलाया और कहा कि डैडी देखो, there are pictures of snow, बर्फ की ही तस्वीर हर जगह, एवरीवेयर है। The, the TV too carried special bulletin. TV में भी एक स्पेशल बुलेटिन चल रहा था। There were pictures of snow from all over North India. North India में बर्फबारी बहुत कम पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर पूरे के पूरे नॉर्थ इंडिया में जो है वो बर्फ के पिक्चर्स ही दिख रहे थे। At least technology was able to cope. कम से कम जो टेक्नोलॉजी है, जो न्यूज़ वगैरह जो चल रहा है, वाज एबल टू कोप। यही कोप मतलब होता है डट कर मुकाबला करना या सामना करना। वो इन सब के बावजूद भी टेक्नोलॉजी काम कर रही थी। With the flow of information, information के फ्लो के साथ जो टेक्नोलॉजी है वो डटकर उस स्थिति का, इस भयंकर स्थिति का सामना कर रही थी। Rajiv was reminded of the scenes in Russia from the movie Doctor Zhivago. Rajiv को याद आया जो रसिया, रसिया का जो दृश्य था, ये जो फिल्म है डॉक, डॉक्टर जिवागो, वो रसिया में फिल्माया गया था, उसका सीन उसे याद आने लगा भारत के चित्र को देख करके। The TV also gave information of the prevailing temperatures.
जो प्रीवेलिंग टेम्परेचर है, प्रीवेलिंग मतलब जो उस वक्त जो टेम्परेचर था वो दिखा रहा था, श्रीनगर में माइनस बीस डिग्री सेल्सियस, चंडीगढ़ में माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस, दिल्ली में माइनस बारह डिग्री सेल्सियस, दिल्ली में माइनस बारह डिग्री, जीरो डिग्री सेल्सियस पर पानी बर्फ बन जाता है और उससे बारह डिग्री कम सोच सकते हैं। वाराणसी में टेन डिग्री सेल्सियस, कलकत्ता में माइनस टेन, कलकत्ता में minus three degree Celsius. Only south of Bombay had the mercury above the psychological figure of zero degree Celsius. केवल जो साउथ बॉम्बे था वहां पर जो साइकोलॉजिकल फिगर है जीरो डिग्री सेल्सियस पारे का, उससे थोड़ा ऊपर था, जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर। वहां पर पानी बर्फ नहीं बना था, बा-, बाकी हर जगह पे पानी बर्फ बन चुका था। मद्रास में पाँच degree Celsius, Bangalore two degree Celsius, Trivandrum seven degree Celsius appeared warm by comparison. जो त्रिवेंद्रम था वो इन सभी के कंपैरिजन में थोड़ा <clears throat> थोड़ा गर्म प्रकट हुआ। त्रिवेंद्रम में थोड़ा थोड़ी गर्मी थी, जैसा कि उसने कहा था कि साउथ बॉम्बे में उतनी बर्फबारी नहीं होगी, वैसा ही हुआ। Then came the news flash, तब न्यूज का फ्लैश आया। The president has called an emergency meeting to the attendant by vice president. वो फ्लैश आया कि प्रेसिडेंट ने इमरजेंसी मीटिंग बुलाई है जिसमें वाइस प्रेसिडेंट भी अटेंड रहेंगे, शामिल रहेंगे। The prime minister and the cabinet ministers, जो भी कैबिनेट मिनिस्टर हैं, जो प्राइम मिनिस्टर हैं, द सर्विसेज चीफ, जो चीफ सर्विस के जो जितने भी बड़े बड़े पद पर लोग बैठे हुए हैं, the chief justice of the Supreme Court and the leaders of the opposition parties. At this meeting a decision will be taken on whether to shift the nation's capital from Delhi to Bombay. क्योंकि दिल्ली में माइनस बारह डिग्री से टेम्परेचर है, वहां से बॉम्बे देश की कैपिटल को शिफ्ट किया जा, जाए, इस पर चर्चा किया जाएगा, इसलिए इतनी बड़ी मीटिंग, इमरजेंसी मीटिंग बैठाई गई। You may have to shift your capital from Washington to Honolulu. Rajiv was reminded of Vasant's word spoken five years ago to the American reporter. American reporter को जो वसंत ने पांच साल पहले जो बात कही थी कि तुम्हें अपनी राजधानी वाशिंगटन से होनोलुलु शिफ्ट करना पड़ जाएगा, इतनी ठंडी पड़ेगी। If a warm country like India was facing this catastrophic situation, अगर एक गर्म देश जो इंडिया है वो इतना कैटास्ट्रोफिक सिचुएशन फेस कर रहा है, इतनी भयावह स्थिति को फेस कर रहा है, what must be happening in Europe और रशिया, तो यूरोप और रसिया में क्या हुआ होगा। He switched on to the BBC. उसने, राजीव ने बीबीसी चैनल लगाया, world service to find out, ताकि दुनिया में क्या हो रहा है ये पता लगाने के लिए। Yes, there were disasters and tragedies everywhere. हाँ, हर जगह डिजास्टर और ट्रेजिडीज भरी हुई थी, हर जगह आफत ही आफत और ट्रेजिडीज, दुर्घटना ही दुर्घटना यूरोप और रशिया जैसे ठंडे देशों में थी। Temperatures had fallen by 20 to 30 degrees, temperature 20 से 30 डिग्री गिर चुका था। Canada, Europe, Russia were accustomed to cold. जो कनाडा है, जो यूरोप है, जो रसिया है, वो एकस्टम्ड मतलब अभ्यस्त हैं, उन्हें आदत है कोल्ड वेदर की। And for them the change was not as much a shock as to was to India. जितना इंडिया के लिए ये सिचुएशन शॉकिंग था, उतना कनाडा, यूरोप और रशिया के लोगों के लिए शॉकिंग नहीं था, क्योंकि उन लोगों को तो आदत है ठंड की, इतनी ठंड की, तो इन्हें 10-20 डिग्री सेल्सियस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इंडिया में आदत नहीं है। Suddenly Rajiv remembered his appointment. अचानक से राजीव को अपना अपॉइंटमेंट याद आया कि 11 बजे उसके वसंत के ऑफिस में भी पहुंचना है। His watch showed the time as nine five. उसकी घड़ी ने नौ बज के पाँच मिनट दिखाया। The sun was discernible but was as pale as planet as the moon. <clears throat> जो सन था वो डिस डिसर्निबल था। डिसर्निबल का मतलब होता है साफ, सूरज दिख रहा था, बट लेकिन was as pale as a planet, लेकिन वो इतना फीका था, इतना कमजोर था सूर्य, पेल मतलब कमजोर, फीका, जैसा कि एक प्लेनेट हो, ग्रह हो, एज मून, जैसे कि मून ठंडा होता है, चांद जैसा होता है, वैसा ही सूरज दिख रहा था। Kavita and Pramod had taken it for granted that the school would be closed today. Kavita और जो प्रमोद है, जो इसके दोनों बेटे बेटियां हैं, वो इसे उनको उन लोगों के लिए एक ग्रांट था, एक फायदे वाली बात थी, क्योंकि the school would be close today, क्योंकि आज स्कूल बंद रहेगा, तो वे लोग खुश थे इस बात से। They were watching the TV comforted, वो लोग एकदम आराम से टीवी देख रहे थे। By the fact that their mother who would be harassing them with daily chores and homework was away in Pune for a wedding for her friend's daughter. क्योंकि उनकी जो माँ जो उन्हें हैरेस करती थी, तंग करती थी, डेली कोर्स एंड होमवर्क, रोज होमवर्क करवा करवा के उन लोगों को परेशान करती थी, दोनों बेटी बेटी को, वो वाज अवे इन पुणे, वो पुणे में थी फॉर अ वेडिंग, शादी के लिए, ऑफ हर फ्रेंड्स डॉटर, उसके दोस्त की बेटी की शादी के लिए पुणे में थी, इसलिए वे ये दोनों एकदम खुल करके एंजॉय कर रहे थे। राजीव हरीडली, हरी हरी मतलब हरी मतलब जल्दी, hurriedly finished his breakfast, Rajiv ने जल्दी जल्दी अपना ब्रेकफास्ट खत्म किया, and took out his car from the garage, और गैरेज से अपनी कार निकाली। द इंजन वाज कोल्ड, जो इंजन था कार का वो एकदम ठंडा हो चुका था। And it started after a great deal of coaxing. Coax का मतलब होता है मनाना, फुसलाना, मीठी मीठी बातें करना। जब बहुत ज़्यादा कार को मनाया गया, फुसलाया गया, तब उसकी उसका इंजन स्टार्ट हुआ, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ठंडा हो चुका था।
ग्रेट डील ऑफ कोक्सिंग, बहुत ज़्यादा मनाने के बाद वो कार स्टार्ट हुआ। But the real difficulty came on the roads, लेकिन असली दिक्कत तो रोड पर आई। The car skid, skidded, car एकदम फिसल रही थी। स्किड मतलब फिसलना, क्योंकि बर्फ पूरा जमा हुआ था। ऑन द स्लिपरी सरफेस, जो स्लिपरी सरफेस है, सड़क का ऊपर का जो सरफेस सतह है वो एकदम स्लिपरी हो चुका था। And only because Rajiv had driven under such condition while abroad that he was able to control it. और इसलिए क्योंकि राजीव हैड ड्राइवन, राजीव ने ड्राइव किया था अंडर सच कंडीशन, ऐसे कंडीशन में, वाइल अब्रोड, जब वो विदेश, विदेश में थे, चूंकि ये जर्नलिस्ट थे तो जाते रहते थे, तो इन्होंने तो अब्रोड में, विदेशों में तो ऐसी, ऐसे कंडीशन में ड्राइव किया था। That he was able to control it, इसलिए वो इसको कंट्रोल करने के योग्य थे, ये इसको कंट्रोल कर सकते थे, चला सकते थे ऐसे रोड पर। This was not so for the great majority of Bombay drivers, लेकिन ये जो बॉम्बे ड्राइवर्स की जो ये ग्रेट मेजोरिटी है, जो बहुत बड़ी संख्या है जो बॉम्बे में चलाने वाले लोग हैं, एज द एबंडेंट और collided cars and buses all along the Ambedkar road testified, जिन्होंने बम्बई में चलाई है, जहाँ पर ऐसी, ऐसा सरफेस नहीं है, ऐसा मौसम नहीं है, ड्राइवर्स एज द अबेंडेंट और कोलाइडेड, वो एकदम भिड़ चुके थे, वो जो गाड़ियाँ थी वो एकदम भिड़ गई थी एकदम, या तो उन लोगों ने गाड़ी चलाना ही छोड़ दिया था बॉम्बे के ड्राइवर्स ने, या कोलाइड हो चुका, अबेंडन मतलब छोड़ देना और कोलाइडेड मतलब एकदम भिड़ जाना, उसकी गाड़ियाँ टकरा गई थी। एंड बसेज, और जो कार्स हैं, जो बसेज हैं, all along the Ambedkar road, जो अंबेडकर रोड पर जो बसें हैं, जो टेस्टिफाइड, उसकी सबूत, उसका सबूत दे रहा था, गवाही दे रहा था कि लोगों ने, ड्राइवर्स ने या तो गाड़ी चलाना ही छोड़ दिया, या फिर जिन्होंने गाड़ी चलाई वो कोलाइड हो चुकी थी, वो एक दूसरे से भिड़ चुकी थी, क्योंकि ड्राइवर्स की क्या गलती है, वो ऐसे कंडीशन में उन्होंने कभी चलाया नहीं तो गाड़ी स्लिप हुई और टकरा जाती थी। We Indians start considering ourselves as skilled driver as soon as we get to know where the brake and accelerator pedals are, muttered Rajiv to himself. Rajiv खुद में बुदबुदाया, बरबराया, अपने आप से बात की कि वी इंडियंस, हम जो भारतीय लोग हैं, स्टार्ट कंसिडरिंग आवरसेल्व्स, हम लोग खुद को मानना शुरू कर सक-, शुरू कर देते हैं, कंसिडर करना शुरू कर देते हैं एज स्किल्ड ड्राइवर्स, एकदम स्किल्ड ड्राइवर मानना शुरू कर देते हैं, एकदम योग्य ड्राइवर, एकदम सारा एकदम गुण है मेरे पास ड्राइवरी का, एकदम हैवी ड्राइवर मानना शुरू कर देते हैं कि आज गाड़ी तेरा भाई चलाएगा। कब? एज सुन एज, जैसे ही वी गेट टू नो, जब हमें पता चलती है where the brake and accelerator pedals are, कि ब्रेक कहाँ है और एक्सेलेटर पेडल कहाँ है, बस हो गया, हम ड्राइवर बन गए।
As he carefully steered his Maruti through the mud and debris, जब वो केयरफुली एकदम मारुति को जब मड और डेब्रीज से, मड मतलब एकदम कीचड़ और डेब्रीज मतलब एकदम मलबा, जो बर्फ का मलबा था, उस पर जब वो स्टीयर कर रहे थे, एकदम रास्ते पर ला रहे थे उस गाड़ी को, तब ये खुद से बातें कर रहे थे कि हम लोगों को तो लगता है बहुत बड़े ड्राइवर हो जाते हैं, जैसे एक्सलेटर और ब्रेक मिलता है, लेकिन ऐसे रास्तों पर चलाना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वो कोलाइड हो चुके थे बहुत सारे कार और बस। He realised that it was going to take him much longer to reach Colaba than the customary 45 minutes और the four and half he had allowed for. He realised that, उन्होंने रियलाइज किया कि it was going to take him much longer, उन्हें ज़्यादा समय लग सकता है टू रीच कोलाबा, कोलाबा पहुंचने में ज़्यादा समय लग सकता है देन द कस्टमरी 45 मिनट्स। उन्होंने जो 45 मिनट में कहा था कि मैं 45 मिनट में आ जाऊंगा, क्योंकि रोड पर तो वो चले नहीं थे, गए नहीं थे, घर से बोल दिया कि 45 मिनट्स में आ जाएंगे, लेकिन उन्हें लग रहा था कि अब ज़्यादा टाइम लग जाएगा वहाँ पर पहुँचने में, और या the hour and half he had allowed for, और जो एक डेढ़ घंटा उनको मिला था जो इंटरव्यू करने के लिए, वो भी उसी में लग जाएगा पहुंचने में ही। तो कब पहुंचेंगे और कब इंटरव्यू कब करेंगे, ठीक है। कम इन मिस्टर जर्नलिस्ट, अंदर आओ मिस्टर जर्नलिस्ट। अब ये पहुंच जाते हैं वहां पर। You are an hour late, आप एक घंटा लेट हैं, मतलब ये एक घंटा पैंतालीस मिनट में, पौने दो घंटा लग गया उनको वहां पहुंचने में। Did you find another victim to interview on the way, क्या आपको कोई दूसरा विक्टिम, जो विक्टिम है, जो दोषी है, मुजरिम को नहीं मिल गया आपको रास्ते में कोई इंटरव्यू करने के लिए? Greeted Vasant as Rajiv entered his office, Vasant ने उनका स्वागत किया जैसे ही राजीव उनके ऑफिस में पहुंचे। आई अपोलोजाइज, आई अपोलोजाइज, मैं माफी चाहता हूँ, I am sorry, I apologise professor Chitnis, professor Chitnis मुझे माफ कर दें। I would probably have arrived sooner, मैं शायद जल्दी पहुंच सकता था, had I walked instead of driving, अगर मैं वॉक करता ड्राइविंग के बदले, इंस्टीड मतलब के बदले, इंस्टीड ऑफ ड्राइविंग, ड्राइविंग के बदले अगर मैं वॉक करता, पैदल आता, तो मैं जल्दी पहुंच जाता। थ्रू दिस काउटिक सिटी, ये जो एकदम काउटिक सिटी है, एकदम अराजक शहर है, सब कुछ तितर बितर हो चुका है, ऐसे शहर में पैदल चलना ही बेहतर था। Rajiv lowered himself in an arm arm chair, Rajiv arm chair पर बैठे। While Vasant stared Himself on his revolving executive chair facing him, जबकि वसंत उन्हें, वसंत सीटेड, सॉरी वसंत बैठे, हिमसेल्फ वो खुद बैठे, on his revolving executive chair, उनका जो रिवॉल्विंग मतलब घूमने वाला जो आप देखिएगा, एग्जीक्यूटिव चेयर मतलब काम करने वाला कुर्सी जो ऑफिस सब में लगा रहता है, आरामदायक रहता है, जैसे जिधर मनो ऐसे बैठे बैठे घूम जाइए। वो रिवॉल्विंग जो एग्जीक्यूटिव काम करने वाला जो कुर्सी होता है उनके सामने सामने जो था वसंत के सामने में, राजीव के सामने में, उस पर वसंत बैठ गए घूमने वाली कुर्सी पर। But first my congratulation professor, अब ये राजीव जो जर्नलिस्ट हैं वो प्रोफेसर चिटनिस को कहते हैं कि सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, बधाइयाँ। You sure hit the bull's eye, आपने बिल्कुल एकदम तीर निशाने पर मारी है, मतलब आपने जो बात कही मतलब एकदम बुल के आंख में आपने वो हिट किया है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपने जो बातें कही थी वो एकदम सटीक सही हुई। With that prediction of yours, आपने जो वो प्रेडिक्ट किया था वो एकदम सही हो गया। But we journalists are inquisitive, लेकिन हम जो जर्नलिस्ट होते हैं वो एकदम इनक्विसिटिव होते हैं, थोड़े जिज्ञासु किस्म के होते हैं, हम लोग जानने के इच्छुक होते हैं। इफ नथिंग एल्स, अगर कुछ नहीं तो कम से कम जान लें। प्लीज एनलाइटन, कृपया प्रकाश डालें, दिखाएं मी मुझ पर कि on how you made the prediction, कि आपने वो प्रेडिक्शन कैसे किया, कैसे बता दिया कि अगले पांच साल में बॉम्बे में भी बर्फ गिर सकता है। And why you said that publishing it won't be of any use, और आपने ये क्यों कहा कि इसको पब्लिश करना। एंड व्हाई यू सेड, आपने ऐसा क्यों कहा कि पब्लिशिंग इट, इसको, ये जो आप इंटरव्यू देंगे इसको पब्लिश करना, won't be of any use, किसी भी काम का नहीं होगा। क्यों नहीं होगा किसी काम का? Your questions will find answers in this pile of papers, यहाँ पर जो पेपर का पाइल लगा हुआ है, ढेर लगा हुआ है मेरे टेबल पर, your questions will find answers, आपका जो क्वेश्चन, जो भी जितना भी क्वेश्चन है वो इन पेपर के ढेरों में मिल जाएगा। रिप्लाइड वसंत, वसंत ने रिप्लाई किया। Dumping a pile in front of Rajiv, उन राजीव के सामने में एक बहुत बड़ा पाइल, ढेर उनके सामने में रख दिया। The pile, the file contained reprints of paper in international journals, जो अंतर्राष्ट्रीय जो जर्नल्स थे, अंतर्राष्ट्रीय जो पत्रिकाएं थी, उनके पेपर में जो फाइल, जो फाइल था, जो फाइल का पाइल मतलब फाइलों का ढेर, पाइल मतलब ढेर होता है और फाइल तो आप लोग समझती हैं, तो उन फाइलों में क्या था, रिप्रिंट्स ऑफ पेपर्स, पेपर का रीप्रिंट था, दूसरा प्रिंट था जो इंटरनेशनल जर्नल में छपा हुआ था। Type scripts and some hand written notes, उसमें कुछ टाइप स्क्रिप्ट्स भी थे, कुछ न्यूज़पेपर का कटिंग भी था और कुछ हाथ से लिखे हुए नोट भी थे। Rajiv being a layman in the field, चूंकि राजीव इस फील्ड में, साइंटिफिक फील्ड में एक लेमैन थे, साधारण व्यक्ति थे, could not make much of it except for nothing the titles and abstracts of the printed articles. क्योंकि साइंस से इनका नाता था नहीं, तो इनको वो जो टाइटल्स उस पर लिखे हुए थे वो और कुछ सारांश जो प्रिंट किया हुआ था वो प्रिंटेड आर्टिकल्स का, वो उनको थोड़ा समझ में आया, बल्कि और इनको कुछ समझ में नहीं आया क्योंकि वो साइंस के फील्ड में वो एक लेमैन थे, एकदम साधारण से व्यक्ति थे। My scientific theory of ice age prediction will be found more in the unpublished part than in the published one. मेरा जो साइंटिफिक थ्योरी है आइस एज के बारे में, हिमयुग के बारे में, ऐसी मान्यता है कि दुनिया बर्फ में बंद हो जाएगी, सब पूरा सब कुछ जम जाएगा। ये जो आइस एज का मेरे जो प्रेडिक्शन है, जो अनुमान है, will be found more in the unpublished part, जो पब्लिश नहीं किया गया न्यूज़पेपर्स के द्वारा उसमें ज़्यादा मिलेगा आपको, पब्लिश किए हुए में तो कम मिलेगा। वसंत रिमार्क्ड ड्रिली, वसंत ने एकदम ड्रिली, एकदम सूखे भाव से, एकदम मतलब एकदम दुखी होकर के वसंत ने कहा, वाई सो, ऐसा क्यों? Because of the so called objectivity, the peer reviews system and sense of fairness on which we scientist pride ourselves. क्योंकि ये जो सो कॉल्ड ऑब्जेक्टिविटी है, ऑब्जेक्टिविटी का मतलब होता है निष्पक्षतावाद, कि हम लोग हर चीज़ के बारे में, हम साइंटिस्ट जो हैं वो हर चीज़ के बारे में निष्पक्ष हैं, हम लोग एकदम न्यूट्रल रहते हैं। ये जो सो कॉल्ड है, तथाकथित, मतलब ये झूठा जो निष्पक्षतावाद है, ऑब्जेक्टिविटी है, द पीर रिव्यू सिस्टम, और ये जो पीर रिव्यू सिस्टम है जिसमें लोग एक जो दूसरे के बनाए गए नोट्स का जो रिव्यू करते हैं, एंड सेंस ऑफ फेयरनेस, और ये जो सेंस ऑफ फेयरनेस है, निष्पक्षता की जो भावना है, ऑन विच, जिस पर वी साइंटिस्ट प्राइड, हम साइंटिस्ट लोग गर्व करते हैं, वसंत फेस कैरीड, मतलब इसी सब की वजह से हमारा जो, जो अनपब्लिश्ड पार्ट जो है, जो प्रेडिक्शन है, उसको पब्लिश नहीं किया गया। लोग झूठे कहते हैं कि हम लोग निष्पक्ष हैं, अगर वो, अगर हम साइंटिस्ट निष्पक्ष होते, न्यूट्रल होते, तो हम, तो हम मेरी सारी बातों को पब्लिश किया जाता, उसको काटा नहीं जाता। Vasant face carried fleeting shades of sarcasm, sarcasm या सार्काज्म भी बोल सकते हैं, फ्लीटिंग शेड्स ऑफ सार्काज्म मतलब व्यंग, सार्काज्म मतलब होता है व्यंग करना, कटाक्ष करना। उसकी क्षण भंगुर घट जो घटा है, थोड़ा उसका सेंस जो है व्यंग करना, मतलब साइंटिस्ट पर ये व्यंग कर रहे हैं, उस सार्काज्म का छाया थोड़ा उनके चेहरे पर दिखा। एंड फ्रस्ट्रेशन, और फ्रस्ट्रेशन भी दिखा, एकदम थोड़ा एकदम एकदम गुस्सा भी दिखा।
Before it came featureless again as he continued continued जैसे ही वो कंटिन्यूड करते वो एकदम फीचरलेस हो गया, आकृतिहीन हो गया। खैर उन्होंने स्टार्ट किया, you people think of us as perfect scholars in search of knowledge for knowledge sake. तुम लोग, you people think, तुम लोग सोचते हो हमारे बारे में एज परफेक्ट स्कॉलर्स, कि हम लोग एकदम परफेक्ट स्कॉलर हैं, विद्वान हैं, in search of knowledge of for knowledge sake, knowledge के लिए, नॉलेज की खोज में हम लोग सबसे बड़े विद्वान हैं। Undeterred by jealousies and temptations. Undeterred, undeterred का मतलब होता है व्याकुल, लेकिन हम लोग भी क्या है, व्याकुल हैं। किस चीज से, किस चीज के लिए? जेलसीज, हमारे अंदर भी जेलसीज होती है, ईर्ष्या होता है, एंड टेम्पटेशंस और लोभ होता है हम साइंटिस्ट के अंदर में भी। इट्स ऑल अबाउट बंकम, ये सारा बकवास है। वी साइंटिस्ट आर ह्यूमन, हम लोग भी इंसान हैं भाई। We possess all the weakness, हमारे पास भी सारी कमजोरियां हैं ऑफ द ह्यूमन माइंड, जो तुम लोगों के दिमाग में जो कमजोरियां हैं वो हमारे अंदर भी होती हैं। हम साइंटिस्ट के अंदर में भी जीलस होता है, हम साइंटिस्ट के अंदर में भी लोभ होता है, टेम्पटेशंस होते हैं। If the establishment finds new discoveries, अगर कोई एस्टैब्लिशमेंट जो है, अगर कोई संस्थान जो है, कोई, कोई संस्थान, कोई इंस्टीट्यूट, कोई एस्टैब्लिशमेंट, वो अगर कोई नया डिस्कवरी उनको मिलती है, कोई नई खोज मिलती है, जैसे कि मैंने प्रेडिक्ट किया आइस एज के बारे में, तो वो जैसे ही कोई नई डिस्कवरीज उनको मिली। अनपैलेटेबल, अनपैलेटेबल का मतलब होता है सुखद नहीं, जो मज़ेदार ना हो, बेकार हो। अगर किसी संस्थान को कोई भी डिस्कवरी अगर सुखद नहीं लगती है, those belonging to it will do everything to suppress them, तो वे सारे लोग मिल करके, अगर सुखद डिस्कवरी नहीं है, मान लीजिए मैंने कहा कि आइस एज आने वाला है, पूरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी, तो ये कोई सुखद बात नहीं है, अच्छी बात नहीं है। तो अगर इस प्रकार का कोई डिस्कवरी होता है तो वो सारे के सारे लोग जो इससे बिलोंग करते हैं, जितने भी साइंटिस्ट हैं, इट विल डू एवरीथिंग, वो सारे लोग सब कुछ करेंगे इस, उस डिस्कवरी को, उस डिस्कवरी को सरप्रेस करने के लिए, सप्रेस मतलब उसको दबाने के लिए। I had to water down my hypothesis, मुझे अपने हाइपोथेसिस को वाटर डाउन करना पड़ा। मेरी जो परिकल्पना थी, मैंने जो सोचा था आइस एज को, उसे मुझे कमज़ोर कर देना पड़ा, छोड़ देना पड़ा। ब्लर माई प्रेडिक्शंस, मेरे प्रेडिक्शन को ब्लर कर देना पड़ा, धुंधला हो गया मेरा prediction. In order to get some of my ideas in print, कुछ आइडियाज़ मेरे प्रिंट हुए लेकिन बाकी के जो मेरे आइडियाज़ थे वो सारे ब्लर हो गए, छुप गए। The rest those in manuscript form, और जो बाकी है वो मैन्यूस्क्रिप्ट फॉर्म में है, हाथ से लिखी हुई फॉर्म में है। Were considered too crazy और आउटलैंडिश टू बी पब्लिश्ड, उनको एकदम क्रेजी माना गया, एकदम पागलपन माना गया, बेकार भद्दा माना गया ताकि या फिर आउटलैंडिश माना गया, आउटलैंडिश मतलब एकदम बेकार माना गया इसे पब्लिश करने के लिए। जो मैन्यूस्क्रिप्ट फॉर्म में है, जो सुखद नहीं है, वो बेकार हो गया, उसको पब्लिश नहीं किया जा सका। पार्डन मी प्रोफेसर चिटनिस, मुझे माफ़ कर दें professor, professor Chitnis. Call me Vasant, मुझे वसंत बुलाओ। इंटरप्टेड द प्रोफेसर, प्रोफेसर ने बीच में इंटरप्ट किया, रोका और कहा कि मुझे वसंत बुलाओ। Thank you Vasant, thank you Vasant. But what you are saying, लेकिन तुम या फिर आप जो कह रहे हैं, bears a striking similarity to the days of Copernicus and Galileo. Bears a striking similarity, उसमें एक स्ट्राइकिंग सिमिलरिटी है, एकदम आश्चर्यजनक समानता है to the days of Copernicus and Galileo. Copernicus और गैलीलियो के समय में जो, जो समानताएं थी, वही समानता आप में भी दिख रही है, क्योंकि उन लोगों ने कहा था कि दुनिया गोल है, लेकिन उस समय के बाई-, बाइबल में लिखा हुआ था कि गु-, दुनिया चपटी है। लोग जब इस धर-, दुनिया के, इस धरती के आखिरी छोर पर पहुंचेंगे तो वो अनंत में गिर जाएंगे, लेकिन ऐसी बात नहीं है, दुनिया गोल है। गैलीलियो और कॉपर्स, कॉपरनिकस ने ये, अम, प्रूव किया था, तो इस बात को दबा दिया गया क्योंकि बाइबल में लिखा हुआ था कि दुनिया चपटी है। फिर बाइ-, बाद में जाकर के बाइबल ने भी इस बात को माना। Copernicus, if I recalled correctly, found that the original preface of his book had been replaced by a milder version by the publisher. मुझे याद है, if I recollect correctly, अगर मैं सही सही याद कर सकूं, फाउंड दैट, मैं पाता हूं कि the original preface of his book, जो ओरिजिनल प्रीफेस था, जो, जो हेडलाइन होता है बुक का, हैड बीन रिप्लेस्ड, उसको रिप्लेस कर दिया गया by a milder version by the publisher. Publisher के द्वारा थोड़ा सा उसमें चेंज करके उसको पब्लिश किया गया, so that the book would not find resistance from the religious establishment, ताकि जो बुक है उसको जो रिलीजियस एस्टेब्लिशमेंट थे, जो धार्मिक संस्थान थे, उनके द्वारा उसको रेजिस्टेंस नहीं किया जा सके, उस किताब पर प्रतिबंध न लगाया जा सके। Rajiv had put the tape recorder on the record the interview, to record the interview. Rajiv ने टेप रिकॉर्डर वहां पर रख दिया इंटरव्यू को रिकॉर्ड करने के लिए। Vasant marshalled his thoughts before replying. Vasant ने जवाब देने से पहले अपने थॉट्स को, अपने सोच को मार्शल किया, सुव्यवस्थित किया। वेल, ठीक, इन दोज डेज, उन दिनों, they had the religious establishment, उन लोगों के पास एक धार्मिक संस्थान थे। Today we have the scientific top brass, लेकिन आज तो हमारे पास वैज्ञानिक शीर्ष अधिकारी हैं, द वाइज मैन, जो खुद को बुद्धिमान लोग कहते हैं, who decide what is publishable, जो डिसाइड करते हैं कि क्या पब्लिश होना चाहिए, व्हाट कंटिन्यूज साइंस, जो क्या साइंस को कंटिन्यू रख सकता है, and what must never see the light of the day, और कौन सी चीज़ दिन का उजाला नहीं देख सकती है, उसको पब्लिश नहीं किया जा सकता। These are the popes and cardinals of science, ये लोग साइंस के पोप और कार्डिनल हैं। साइंस के जो चर्च के गणमान्य व्यक्ति थे जो उस वक्त डिसाइड करते थे कि क्या पब्लिश होना चाहिए क्या नहीं, तो आज ये जो खुद को साइंटिस्ट कहते हैं वो पोप और कार्डिनल बन के बैठे हुए हैं। Replacing their religious counterpart of five centuries ago, वे जो पांच, पाँच शताब्दी पहले जो काउंटर पार्ट्स थे उसके समक्ष रिलीजियस काउंटर पार्ट जो धार्मिक समकक्ष, समकक्ष है, धार्-, धार्मिकता के समान, उसको रिप्लेस कर, कर दिया है इन लोगों ने। I am sorry if I sound so bitter about it, मुझे माफ़ करना अगर मैं इसके बारे में बहुत कड़वा बोल रहा हूँ तो। Vasant, you are no doubt, Vasant आप निसंदेह passing a judgement on the system, आप सिस्टम पर एक जजमेंट पास कर रहे हैं, एक, एक फैसला दे रहे हैं सिस्टम के खिलाफ, सच एज इट इज़, जैसा कि यह है, ऑन योर पर्सनल एक्सपीरियंस, आप अपने पर्सनल अनुभव के आधार पर, व्यक्तिगत अनुभव के आधार पर, बिट बट लेकिन if I were to defend it, अगर मुझे इसे डिफेंड करना होता, अगर मुझे इसे, इसे डिफेंड करना होता, मतलब इस, उसे, इसका बचाव करना होता, आई कुड से दैट, मैं ये कह सकता था, scientists come across hundreds of cranky, जो साइंटिस्ट हैं जो उन्हें हंड्रेड्स ऑफ क्रैंकी से गुजरना पड़ता है, एकदम एकदम पागलपन से गुजरना पड़ता है, सैकड़ों आइडियाज उन लोगों के सामने आते हैं, ठीक है, एक साइंटिस्ट तो हजारों आइडियाज आते हैं, क्या वो हर चीज को पब्लिश कर देंगे? Half baked ideas in the course of their career, उनके करियर में आधे पके हुए आइडियाज आते हैं, आधा, आधा प्रूफ, प्रूव आइडिया। तो आप अगर ये कह रहे हैं कि साइंटिस्ट, अ, कुछ चीज़ों की, कुछ चीज़ों को पब्लिश नहीं होने देते हैं, उसका कारण ये भी हो सकता है कि हजारों आइडियाज़ आते हैं, तो क्या वो हजारों आइडियाज़ को पब्लिश कर देंगे जब तक वो कि फुल प्रूफ ना हो जाए? तो आपका जो ये आइस एज वाला जो बा-, जो बात थी, हिमयुग वाला बात, वो तो पूरा तरह के, पूरी तरीके से प्रूफ नहीं हुआ था, साबित नहीं हुआ था, तो वो कैसे पब्लिश कर देते? तो मैं इसके डिफेंस में ये मैं बोल सकता हूँ। Who has the time to examine them all, उन सारी चीज़ों को एग्जामिन करने का, उन सारी चीज़ों को परीक्षण करने का टाइम किसके पास है? सो, इसलिए if they tend to shy away from any new unconventional ideas, so इसलिए दे टेंड, उन लोगों की आदत हो चुकी है to shy away from any new unconventional ideas, जो नए नए अनकन्वेंशनल, जो अपरंपरागत आइडियाज हैं, जिनका पूरी तरीके से सबूत नहीं है, उनसे दूरी बनाने का, उनसे शर्मा जाने का वे लोग उनके आदी हो चुके हैं। क्योंकि इस बात की तो पूरी तरीके से प्रूफ नहीं है ना कि हिमयुग आएगा ही, उस वक्त नहीं था, आज जाकर के कुछ कुछ झलक आपने जो मुझे कहा था वो झलक दिख रहा है। Who is to blame them, right? I agree. कौन उसे ब्लेम कर रहा है, ठीक है, मैं सहमत हूं इस बात से। But if that unconventional idea, लेकिन अगर वो जो अनकन्वेंशनल आइडिया है, जो पूरी तरीके से सिद्ध आइडिया नहीं है, अनकन्वेंशनल आइडिया है, इज वेल रीजन्ड, अगर उसका अच्छे तरीके से उस आइडिया का कारण दिया गया हो, and supported by factual evidence, और अगर वो फैक्ट एविडेंस के साथ अगर उसको सपोर्ट किया गया हो, एकदम फैक्ट, एकदम तथ्य के साथ, एविडेंस सबूत के साथ अगर वो उस आइडिया, अनकन्वेंशनल आइडिया को का कारण बताया गया हो, should it not get a hearing, तो क्या इसे नहीं सुना, सुना जाना चाहिए? वसंत बोल रहे हैं, surely it is not difficult to distinguish one such idea from hundred cranky. सैकड़ों बेकार के आइडियाज में से श्योरली, एकदम बिल्कुल, इट इज नॉट डिफिकल्ट, ये डिफिकल्ट नहीं है, टू डिस्टिंग्विश, पहचान करना, भेद करना, अंतर करना, वन सच आइडिया, इस प्रकार के किसी एक आइडिया का, फ्रॉम हंड्रेड क्रैंकी, सैकड़ों बकवास आइडिया में से इस एक आइडिया जिसमें से एकदम सबूत दिया गया हो, तो उसको, उसको अलग करना, उसको, उसकी पहचान करना ये बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। हाफ बेक्ड वंस, आधे पके हुए ideas, specially if the scientist proposing it has already established his credential in the field, खास करके इफ द साइंटिस्ट प्रपोजिंग, अगर साइंटिस्ट प्रपोज कर रहा है, प्रस्ताव रख रहा है, प्रस्ताव रख रहा है, प्रपोज कर रहा है, it has already established his credentials, कि इसने पहले ही अपना क्रेडेंशियल जो है, साख जो है, इज्जत जो है, वो एस्टेब्लिश कर चुका है वो idea in the field, field पर। But let's leave these generalities apart and come to my theory. खैर ये जो जनरल, जनरलिटीज हैं, ये जो साधारण नियम है, इसको छोड़ देते हैं और हम लोग अपनी थ्योरी पर आते हैं। यस वसंत, हाँ Vasant, let us hear about your theory, आपकी जो थियोरी है इसके बारे में जानते हैं। एंड व्हाट इट प्रेडिक्ट्स, और ये क्या प्रेडिक्ट करता है। राजीव एडेड की अब क्या होने वाला है। Vasant took out a map, Vasant ने एक मैप निकाला, एक, एक मैप निकाला, ठीक है, ऑफ द अर्थ, धरती का माप, मैप जो होता है जिसमें सब कुछ दिया रहता है, and spread it on the coffee table in front of Rajiv, और राजीव के सामने कॉफ़ी टेबल पर उसे फैला दिया, उस मैप को, उस, हियर, यहाँ पे when you look at your terra firma, अगर आप टेरा फर्मा को देखें, ये जो सूखी धरती है इसको अगर आप देखें ध्यान से, you find that land occupies only about one third of the total area. जो लैंड है, जो ज़मीन है, वो वन थर्ड है, तीन में से एक हिस्सा ज़मीन है, बाकी तीन हिस्सा जो है वन थर्ड, तीन में से एक हिस्सा ज़मीन और बाकी दो हिस्सा पानी है। The rest is all water, बाकी का पूरा पानी है। सीज एंड ओशियंस, सागर हैं और महासागर हैं। The oceans play an important role in controlling our climate, और जो ओशियंस हैं, जो महासागर हैं, वो हमारे क्लाइमेट को कंट्रोल करने में, हमारे पर्यावरण को, हमारा जो क्लाइमेट है, जो ठंडी है, गर्मी है, मौसम को कंट्रोल करने में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। The hot air above them rises, जो गर्म हवा होती है वो ऊपर उठती है, ऊपर उठती है, mixes with the earth atmosphere, और वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में जाकर के मिल जाती है, धरती के वातावरण में मिल जाती है, हवा में मिल जाती है, and spreads around before coming down, और नीचे आने से पहले वो फैल जाती है, राइट। दिस, बिल्कुल सही है ये बात, वसंत ने कहा। तो राजीव उसमें बोलते हैं कि this much is text book material in schools. आप जो ये बात मुझे बता रहे हैं ये तो स्कूल के टेक्स्ट बुक में दिया गया है, ये ये तो बच्चा बच्चा जानता है कि हवा गर्म होकर के ऊपर उठती है और वातावरण में फैल जाती है, फिर ठंडी होकर के पानी बन के बरस जाता है। तो सबको पता है कि वन थर्ड जो है वो लैंड है, बाकी का बाकी वाटर है। But we always take it for granted, लेकिन हम लोग, ठीक है ये स्कूल मटेरियल है, बट लेकिन we always take it for granted, लेकिन हम लोग इसे एकदम हल्के में ले लेते हैं। टेक फॉर ग्रांट का मतलब होता है किसी बात को एकदम हल्के में ले लेना। तो हम लोग इस बात को एकदम हल्के में ले लेते हैं कि द ओशियंस आर वार्म, कि जो ओशियंस हैं, जो महासागर हैं, वो गर्म है, एंड विल रिमेन सो, और हमेशा गर्म ही रहेगा। To what extent is it correct, किस एक्सटेंट में, किस हद तक ये सही है, किस एक्सटेंट तक, इज इट करेक्ट, ये सही है। A few years ago I measured the temperatures of the sea, कुछ साल पहले, अ फ्यू ईयर्स एगो, कुछ साल पहले, आई मेजर्ड द टेम्परेचर, मैंने सी का टेम्परेचर मेजर किया, मापा, सागर का, समुद्र का टेम्परेचर मैंने मापा, डाउन द ग्रेट डेप्थ्स, बहुत नीचे जा करके, एंड वाज शॉक्ड, और मैं शॉक हो गया, एट व्हाट आई फाउंड, मैंने जो पाया उसको देख करके मैं एकदम शॉक हो गया, चकित हो गया। The sea water is warm in the upper layer, जो समुद्र का पानी है वो ऊपर ऊपर में गर्म है, and can be quite cold, और नी, लेकिन नीचे में ठंडा है और ऊपर का पानी भी ठंडा हो सकता है। डाउन टू फ्रीजिंग लेवल्स, और इतना ठंडा हो सकता है कि वो फ्रीज हो सकता है। डीपर डाउन, नीचे तक। What came As a shock to me, मतलब जो मुझे झटका लगा उसका कारण ये था, वाज द रियलाइजेशन दैट, मुझे महसूस हुआ कि the upper warm layer on which we rely so much, जो ऊपर का जो गर्म लेयर है समुद्र का, जिस पर हम लोग बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं, for our climate are quite thin. ऊपर का लेयर जिस पर हम लोग भरोसा करते हैं अपने क्लाइमेट के लिए, क्योंकि समुद्र का ऊपर का पानी गर्म होता है, ठीक है, वो गर्म होकर के और गर्म होकर के भाप बन करके ऊपर उठता है, जिससे बादल बनते हैं, बारिश होती है, और बारिश होने की वजह से ही हमारे, हमारे देश में सब कुछ होता है, क्योंकि बारिश ही पानी, जल ही जीवन है ना। तो हमारे क्लाइमेट के लिए ऊपर का जो वार्म लेयर है समुद्र का या महासागर का, जिस पर हम लोग बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं, वो बहुत ज़्यादा पतला लेयर है। And over the years they are getting thinner, और ऊपर का जो लेयर है पानी का वो धीरे धीरे और पतला होता जा रहा है। But what about the sun, मतलब ये कि हमारा जो समुद्र है वो धीरे धीरे अंदर से एकदम नीचे से धीरे धीरे ठंडा होता जा रहा है, और वो ठंडक जो है वो धीरे धीरे ऊपर बढ़ती जा रही है, और जो गर्म लेयर है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। अगर क्या हो कि पूरे धरती का जो समुद्र है या फिर जो ओशन है, जो सीज है, जो महासागर है, वो सारा जम जाए, बर्फ बन जाए, तो क्या होगा? समुद्र ही अगर बर्फ बन जाएगा तो वह पूरा का पूरा वातावरण ठंडा हो जाएगा, और जब पूरा का पूरा वातावरण ही ठंडा हो जाएगा तो सोच सकते हैं पूरी धरती पर बर्फ ही बर्फ होगा। समुद्र समुद्र अगर बर्फ बन जाए तो पूरी धरती बर्फ बन जाएगी, ठीक है। But what about the sun, सूरज के बारे में क्या? Does it not provide heat to the oceans, क्या ये महासागर को गर्मी नहीं प्रोवाइड करता है? सूरज तो है ना, महासागर अगर ठंडा होगा तो सूरज तो है ही उसको गर्म करने के लिए। आस्क्ड राजीव, राजीव ने पूछा। As a direct supplier of heat, सूरज का डायरेक्ट, सूरज जो है वो हीट का डायरेक्ट सप्लायर है, डायरेक्ट हीट सप्लाई करता है। The sun is very inefficient, sun बहुत ज़्यादा इनएफिशिएंट है, वो सक्षम नहीं है कि वो इतनी ज़्यादा गर्मी दे सके धरती पर जितनी की ज़रूरत है। There is bright sunlight on the poles in summer, जो पोल्स हैं, जो उत्तरी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव है, वहां पर ब्राइट सनलाइट होता है समर में, गर्मी के महीने में एकदम तेज धूप होती है। But how much ice does it melt, धरती का जो उत्तरी ध्रुव है, जो दक्षिणी ध्रुव है, आप लोग मैप पर देखिएगा ग्लोब पर, उसका उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव बर्फ में जमा रहता है। हिमालय पहाड़ भी बर्फ से जमा होता है। सियाचिन का ग्लेशियर देख लीजिए, बर्फ से कई सारे बर्फ के पहाड़ हैं, और उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पर तो बर्फ ही बर्फ है।
तो क्या वहां पर तो सूरज चमकती है, सूरज का, सूरज की गर्मी भी आती है, but how much ice does it melt? तो क्या सूरज पूरा का पूरा आइस बर्फ को पिघला देता है? नहीं। Rather the ice reflects the sunlight. इसका उल्टा होता है, जो आइस है, जो बर्फ है, वो सूरज की गर्मी को रिफ्लेक्ट कर देती है। रिफ्लेक्ट करना मतलब परावर्तित कर देती है, उसको फेंक देती है, अपने में घुसने नहीं देती है। Thereby not allowing it to carry its heat in. वो सूरज के धूप को, गर्मी को अपने अंदर आने नहीं देती है। अगर कोई बर्फ पिघल रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो सूरज की गर्मी में पिघल रहा है। बात समझ रहे हैं? अगर आप धूप में बर्फ को रखें तो धूप, बर्फ जो है वो धूप को रिफ्लेक्ट करती है, अपने अंदर नहीं आने देती। तो धूप की वजह से, सूरज की वजह से बर्फ नहीं पिघलती है। हमारे वातावरण में जो गर्मी है उसकी वजह से बर्फ पिघलती है, सूरज की वजह से। सूरज में उतना वो इनएफिशिएंट है उतनी गर्मी देने के लिए। बट लेकिन indirectly, indirectly the sunlight can and does prove more effective. I will show you an experiment if you step in my lab. जो सूरज की जो गर्मी है वो ज़्यादा इफेक्टिव प्रूफ हो सकता है। मैं आपको दिखाऊंगा, मैं, मैं अपने लैब में आपको ले चलता हूँ अभी अभी और दिखाता हूँ कि सूरज, धूप, जो बर्फ है वो सूरज को किस, सूरज की गर्मी को, धूप को किस प्रकार रिफ्लेक्ट करता है। सो वसंत गॉट अप, वसंत उठा, and led the way across the corridor to the laboratory, और कॉरिडोर से होकर के वो लेबोरेटरी की तरफ, प्रयोगशाला की तरफ निकल पड़े। A big glass vessel, vessel मतलब कोई बर्तन, ग्लास का, शीशे का बर्तन, was standing on a work table, एक टेबल रखा हुआ था, वर्क काम करने वाला टेबल, उस पर रखा हुआ था। Vasant switched on an apparatus, apparatus का मतलब कोई उपकरण या कोई यंत्र, उसको वसंत ने स्विच ऑन किया एंड एक्सप्लेन्ड, और उसे एक्सप्लेन करना शुरू किया। I am gradually, मैं धीरे धीरे, cooling the air, cooling the air in this vessel, इस वेसल में जो हवा है उसको मैं धीरे धीरे कूल करूंगा, धीरे धीरे ठंडा करूंगा। It has some humidity, इस बर्तन के अंदर में थोड़ी सी कुछ ह्यूमिडिटी है। ह्यूमिडिटी का मतलब नमी, मतलब वातावरण में जो हल्का पानी पानी जैसा जो रहता है उसको नमी कहा जाता है। That is some water vapour, water vapour मतलब पानी का भाप। पानी जब गर्म होता है तो भाप बन करके जो ऊपर उठता है, तो वो जो भाप होता है उसी को ह्यूमिडिटी कहा जाता है, उसी को नमी कहा जाता है। तो इसमें कुछ सम वाटर वेपर है, पानी का वाष्प है, भाप है। If I perform my operation carefully, अगर मैं अपना ऑपरेशन केयरफुली सावधानी पूर्वक परफॉर्म करूं, मैं जो ये कर रहा हूं, temperature should fall below zero, temperature जो है वो फॉल करेगा, नीचे गिरेगा, तापमान जीरो से नीचे गिरेगा। इस बर्तन के, इस वेसल के अंदर में जो एयर का टेम्परेचर है वो धीरे धीरे नीचे जाएगा, जीरो से भी नीचे जाएगा अगर मैं केयर सावधानी पूर्वक मैं ये जो ऑपरेशन है उसको मैं करूं। Without the vapour solidifying into ice, जो वेपर है, जो भाप है, उसको बर्फ में बदले बिना, वो बर्फ में नहीं बदलेगा भाप जो है वाटर वेपर, और जो टेम्परेचर है वो जीरो से नीचे जाएगा। उसके बाद क्या होता है देखिए, temperature, the temperature indicator was dropping, temperature indicator जो था वो ड्रॉप हो रहा था, धीरे धीरे नीचे जा रहा था। टेम्परेचर, तापमान का जो इंडिकेटर था मशीन, उसमें दिखा रहा था कि टेम्परेचर नीचे जा रहा है। And it crossed the zero mark, और इसने जीरो मार्क जो था उसको क्रॉस कर लिया, जीरो से भी नीचे चला गया। विदाउट एनी आइस फॉर्मेशन, लेकिन उस बर्तन के अंदर में कोई भी बर्फ नहीं बना। Then Vasant sent a beam of light, जब देखिए, जब टेम्परेचर कहा जाता है कि जब टेम्परेचर जीरो पर जाता है तब क्या होता है, जो पानी है वो बर्फ बन जाता है, लेकिन उसमें तो पानी नहीं था, उसमें वाटर वेपर था, भाप था, तो वो अभी तक बर्फ नहीं बना हुआ था, ठीक है। देन तब वसंत सेंट, वसंत ने भेजा अ बीम ऑफ लाइट, प्रकाश की एक किरण, बीम अक्रॉस द वेसल, उस वेसल में, उस बर्तन में, उस बर्तन के अंदर से एक प्रकाश की किरण उसने भेजा। सीन एट राइट एंगल्स, और वो जो एंगल जो बना हुआ था उस प्रकाश की किरण का, वो 90 डिग्री का एंगल, राइट एंगल बना करके वो उसने बीम भेजा प्रकाश की किरण। The inside of the vessel was quite dark, और उस वेसल का जो अंदर का नज़ारा था, जो इनसाइड भाग था, अंदर का भाग, वो बिल्कुल अंधेरा था। This is because light goes through this humid air, ये इसलिए, दिस इज बिकॉज, ये इसलिए क्योंकि जो लाइट है, जो प्रकाश है, वो goes through this humid air, इस, इस ह्यूमिड एयर के अंदर से होकर के प्रकाश जा रही है। मतलब वो ह्यूमिडिटी जो उसमें है, जो पानी का जो भाप है, उसके अंदर से प्रकाश गुजर जा रही है। इसकी वजह से सिर्फ वो प्रकाश की किरण जो गुजरी है तो उस, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा है, क्योंकि प्रकाश की किरण उस ह्यूमिड एयर के बीच से गुजर गई, लेकिन उसके अंदर में अभी भी क्वाइट डार्क ही है, अंधेरा ही है। एक्सप्लेन्ड वसंत, वसंत ने कहा कि देखो ये प्रकाश की किरण जो है ये ह्यूमिड एयर के बीच से गुजर गई, इसलिए बर्तन के अंदर में अभी भी अंधेरा ही है। But now let me lower the temperature further, लेकिन अब let me lower the temperature, अब मुझे टेम्परेचर को और आगे, फर्दर मतलब आगे और लोअर करते जाना है, करने दो, मैं और टेम्परेचर को कम कर रहा हूँ। व्हेन द टेम्परेचर ड्रॉप्ड, जब टेम्परेचर गिर गया to 40 degrees below zero, zero से 40 डिग्री नीचे जब टेम्परेचर गया, the vessel began to shine, जो वेसल था, जो बर्तन का अंदर का भाग था, वो एकदम चमचमाने लगा, अंदर में एकदम उजाला ही उजाला हो गया। अभी तक जो प्रकाश की किरण जा रही थी, गुजर रही थी, तो अंधेरा ही अंधेरा था, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर 40 डिग्री नीचे गया, जीरो से 40 डिग्री बिलो गया है, तो द वेसल जो है, बर्तन का जो अंदर का जो भाग है, बिगेन टू शाइन, चमकने लगा। द चेंज वाज रिमार्केबल, और ये जो परिवर्तन था ये एकदम रिमार्केबल था, अद्भुत नजारा था ये। ये कैसे हो गया? इट हैपेंस, ये इसलिए हुआ because the water in the air has now solidified. अब वो जो भाप जो है, पानी का जो भाप है, जो वाटर है, वाटर वेपर है, वो हवा में अब वो सॉलिडिफाई हो गया है, वो छोटा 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 बर्फ का टुकड़ा बन गया है, ठीक है, एकदम छोटा छोटा बर्फ का टुकड़ा। The ice particles scatter light, ice का जो पार्टिकल होता है, बर्फ का जो कण होता है, वो लाइट को स्कैटर करता है, मतलब लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है, अपने अंदर नहीं आने देता। Which the humid air did not, जबकि ह्यूमिड एयर जो जलवाष्प होता है, भाप होता है पानी का, वो बर्फ प्रकाश के लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता है, स्कैटर, उसको स्कैटर नहीं करता, परावर्तित नहीं करता, छितराता नहीं है, वो उसके अंदर से गुजर जाता है, क्योंकि वो ठोस नहीं है ना, वो तो, वो तो गैस है, तो गैस के अंदर से प्रकाश गुजर जाएगी, लेकिन जब जैसे ही वो ठोस होता है तो ठोस के अंदर से प्रकाश कैसे जाएगी, वो उसको स्कैटर कर देता है प्रकाश को। इसकी वजह से this is the key point, और यही की पॉइंट है आइस एज के बारे में इनका जो वसंत का जो, अ, प्रेडिक्शन है वो यही की पॉइंट है इनका। वसंत पॉइंटेड, और वसंत ने इंगित किया, ध्यान दी, इस तरफ दिलाया कि यही तो बात है जो मैं समझाना चाह रहा हूँ। अब वो लोग लेबोरेटरी से ऑफिस आते हैं। रिटर्निंग टू हिज ऑफिस, अपने ऑफिस आने के बाद वसंत कंटिन्यूड, वसंत जारी रखते हैं अपनी बात। This happens in polar regions, polar region जो है, जो उत्तरी ध्रुव, नॉर्थ पोल और साउथ पोल जो है धरती का, वहां पर दिस हैपेंस, यही होता है। When the temperature drops to about 40 degree below zero, जब टेम्परेचर जीरो से 40 डिग्री बिलो जाता है, नीचे जाता है, the so called diamond dust forms, और ये तथाकथित डायमंड डस्ट बन जाता है। डायमंड डस्ट मतलब हीरे का कण, हीरे का धूल। कण मतलब एकदम छोटा छोटा जो कण होता है, ठीक है, बालू का जो कण देखेंगे, बालू का जो कण होता है, डस्ट जो होता है, वो बन जाता है। वो क्या बन जाता है? बर्फ का छोटा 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 कण। क्योंकि हवा में जो नमी होती है वो मतलब नमी मतलब पानी ही रहता है भाप के रूप में। वो जो पानी का जो भाप होता है वो छोटा छोटा एकदम एकदम बालू के कण की तरह वो ठोस हो जाता है, बर्फ बन जाता है, और उसी को नाम दिया जाता है डायमंड डस्ट। वो हीरा तो होता नहीं है, इसलिए यहाँ पर सो कॉल्ड लिखा गया है कि सो कॉल्ड डायमंड डस्ट बन जाता है। जब जब नॉर्थ पोल और साउथ पोल में टेम्परेचर 40 डिग्री बिलो चला जाता है जीरो से, तो वहाँ के हवा में जो पानी रहता है वो भी छोटा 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 बालू के कण की तरह वो बर्फ बन जाता है, उसको डायमंड डस्ट कहा जाता है। तो अब हम डायमंड डस्ट ही बोलेंगे उस छोटे छोटे बर्फ के कण को, ठीक है। तो ये सो कॉल्ड डायमंड डस्ट बन जाता है। This is just the ice particles you saw in that experiment. ये वही आइस पार्टिकल्स है जो आपने अभी अभी एक्सपेरिमेंट में देखा है। एज इन द एक्सपेरिमेंट, जैसा कि एक्सपेरिमेंट में दिखा गया है, देखा देखा है आपने, द डस्ट जो डायमंड डस्ट है स्कैटर्स सनलाइट, वो सनलाइट को स्कैटर कर देता है, छितरा देता है, अपने अंदर नहीं आने देता, उसको परावर्तित कर देता है। We don't see this happen in other places, हम लोग दूसरे जगह पर ये चीज हम लोग नहीं देख पाते हैं, दूसरे जगह पर ये चीज नहीं देख पाते हैं, बिकॉज क्योंकि, क्यों नहीं देख पाते हैं दूसरे जगहों पर? बिकॉज क्योंकि the temperature there hardly ever falls to such levels. हमारे मुंबई में या हमारे बिहार में जो टेम्परेचर है वो मुश्किल से इतने इतने लेवल पे जाता है, नहीं जाता। हमारे इधर तो ठंडी में भी 10 डिग्री, 15 डिग्री, 20 डिग्री सेल्सियस रहता है टेम्परेचर, वो कभी भी जीरो डिग्री से 40 डिग्री, माइनस फोर्टी डिग्री नहीं गया है आज तक। तो इसकी वजह से ये डायमंड डस्ट हमें देखने को नहीं मिलता है। अब सोचिए कि अगर क्या होगा, ये इसी में लिखा हुआ है, मैं अपने मन से क्या बताऊं, सब चीज़ डिटेल्स में लिखा हुआ है, ये देखते हैं। Rajiv Shah was busy, Rajiv Shah busy थे टेकिंग नोट्स, नोट लिखने में, while Vasant voice was getting recorded, जबकि वसंत की आवाज़ रिकॉर्ड हो रही थी। But he was still very far from the answer he was seeking, लेकिन वह, बट लेकिन he was still very far, वो बहुत दूर थे, राजीव शाह बहुत दूर थे किस चीज़ से, फ्रॉम द आंसर, उस आंसर से, उस उत्तर से, ही वाज सीकिंग, जिसकी वो खोज कर रहे थे कि आखिर आइस एज क्यों आएगा। Nothing the puzzled frown on Rajiv face, लेकिन राजीव के फेस पर एक एक पजल फ्रॉन हो चुका था, उनकी भौं पे एक एकदम पजल, आप लोग समझते हैं पहेली की तरह उनका फेस आश्चर्यचकित था। वसंत स्माइल्ड, वसंत स्माइल, वसंत वसंत ने थोड़ा मुस्कुराया और कंटिन्यूड और जारी रखा।
Now to compete my reasoning, अब मैं अपनी रीजनिंग को कम्पीट करने के लिए, मैं मेरा जो तर्क है उसको सही साबित करने के लिए मैं आगे बढ़ता हूँ। सपोज मान लो दैट कि द ओशियंस आर कूलिंग, जो ओशियन है, जो महासागर है, वो कूलिंग, कूल होते जा रहे हैं, ठंडा होता जा रहा है, and are not able to supply adequate heat to the atmosphere, और इस लायक नहीं है। एंड जो ओशियंस हैं हमारे महासागर जो हैं, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, जो भी महासागर हैं जितने भी, वो उस लायक नहीं है कि सप्लाई कर सके, to supply adequate heat to the atmosphere. Atmosphere में, वातावरण में जो उचित पर्याप्त जो हीट चाहिए, जो उष्मा चाहिए, वो भेजने में अगर नाकामयाब रहे, क्योंकि उष्मा जो आती है हमारे वातावरण में वो महासागरों से ही आती है, ठीक है। तो हमारे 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 एटमॉस्फेयर में जो उचित एडिक्वेट हीट है उसको भेजने में अगर, सप्लाई करने में अगर अक्षम है, सक्षम एबल नहीं है, तो क्या होगा? This will lead to a drop in temperature. तब टेम्परेचर में बाहर के वातावरण में बहुत ज़्यादा गिरावट आ जाएगी, ड्रॉप आ जाएगा एवरीवेयर, हर जगह, पूरे धरती पर ही। And the formation of diamond dust in more places, तब अधिक से अधिक जगहों पर क्या होगा? डायमंड डस्ट का फॉर्मेशन होगा, डायमंड डस्ट का निर्माण होगा। Than just in the polar regions, तब सिर्फ पोलर रीजन में डायमंड डस्ट नहीं बनेगा, नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर डायमंड डस्ट नहीं बनेगा, सिर्फ वहीं पर बर्फ ही बर्फ आपको दिखाई नहीं देंगे, बल्कि बाकी के दूसरे जगह भी डायमंड डस्ट का निर्माण होगा और वो जहां पर बर्फ जम जाता है वो जगह एकदम बंजर हो जाता है, ठीक है। तो सिर्फ पोलर रीजन में नहीं, बाकी जगहों पर भी डायमंड डस्ट का निर्माण होगा। What does the dust do, वो डस्ट करता क्या है? डायमंड डस्ट जो बनता है, बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े, वो करता क्या है? बाय स्कैटरिंग द सनलाइट, वो सनलाइट को स्कैटर करते हुए, जब सनलाइट को वो परावर्तित करेगा, अपने अंदर नहीं आने देगा, उसके अंदर आने ही नहीं देगा, ऊपर से ही स्कैटर कर देगा, छितरा देगा, फेंक देगा अपने तरफ से सनलाइट को। It will prevent it from reaching the ground level, वो सनलाइट को ग्राउंड लेवल पर रीच करने में, ग्राउंड लेवल पर पहुंचने में उसे रोक देगा, प्रिवेंट कर देगा। इमेजिन, थोड़ा इमेजिन करके देखो, a dust screen partially shielding the earth from sunlight. ये जो डस्ट का जो स्क्रीन है, धूल, ये जो डायमंड डस्ट है, उसका स्क्रीन हमारे चारों तरफ, पृथ्वी के चारों तरफ ऊपर से पृथ्वी को घेर देगी। तब क्या होगा? सूरज की किरण तो आएगी, लेकिन ये जो डस्ट का जो स्क्रीन बन जाएगा, एक घेरा जो बन जाएगा, एक परत जो बन जाएगा हमारे धरती के ऊपर में, वो क्या करेगा? सूरज की किरण को ऊपर से ही धकेल देगा, धरती तक पहुंचने नहीं देगा। अब अगर सूरज की किरण धरती तक बिल्कुल ही ना पहुंचे तब क्या होगा?
The penny dropped, एकदम शांत, पूरा माहौल एकदम शांत हो गया। Rajiv completed the reasoning cycle excitedly. अब राजीव जो है वो उनकी बात को, वो तो चुप हो गए, लेकिन राजीव अब उनकी बात को आगे बढ़ा रहे हैं एकदम एक्साइटेड होकर के। एंड सो, और तब क्या होगा, the earth will cool further, धरती और ठंडी होती जाएगी। The oceans will be less warm, ocean जो है, महासागर जो है वो कम गर्म हो जाएंगे, लेस वार्म, गर्म कम हो जाएंगे, बहुत ही मतलब ठंडा होता जाएगा। And the diamond dust will grow, और डायमंड डस्ट बढ़ता चला जाएगा। And spread preventing yet more sunlight from reaching the earth, और अर्थ पर सनलाइट को पहुंचने से ज़्यादा से ज़्यादा रोकेगा। And so we spiral towards the ice age, और इस प्रकार हम लोग आइस एज की तरफ बढ़ चलेंगे। But if the oceans are warm enough, लेकिन अगर, अगर जो महासागर हैं वो पर्याप्त मात्रा में गर्म हैं, पर्याप्त मात्रा में गर्म ही रहेंगे, this spiral will not even start, तब ये जो स्पाइरल है, ये जो चक्र है आइस एज के आने का, पृथ्वी के धीरे धीरे ठंडा होने का ये जो स्पाइरल है, ये जो चक्र है, ये कभी स्टार्ट ही नहीं होगा अगर हमारा महासागर ज्यों का त्यों गर्म ही रहा तो। ये गर्म होगा, ये ठंडी होगी महासागर तब ना, लेकिन अभी तो ठंडी नहीं हो रही है, ये ठंडी होगी तब। अगर ये हमारा महासागर ठंडा हो ही ना, ये गर्म ही रहे, वार्म एनफ रहे, तब ये स्पाइरल कभी आएगा ही नहीं आइस एज का, ठीक है। Hold it said Vasant, Vasant Chitnis जो साइंटिस्ट थे उन्होंने कहा, रुको भैया, ऑर्डिनरीली खास करके आमतौर पर साधारणतया क्या होता है, the upper layers of the ocean, जो ओशन है, जो महासागर है, उसका जो अपर लेयर है, ऊपरी लेयर जो होता है पानी का सबसे ऊपरी सतह, आर वार्म एनफ, वो पर्याप्त मात्रा में गर्म है, to keep the atmosphere stable, atmosphere को स्टेबल रखने के लिए। देखिए जहां जहां मेरा पेन जाएगा वो उस वर्ड का मीनिंग होगा। तो ये जो एटमॉस्फेयर है, हमारा जो वातावरण है, पर्यावरण की जो गर्मी है, उसको स्टेबल रखने के लिए, उसको स्थिर रखने के लिए, कीप मतलब रखना, रखने के लिए काफ़ी पर्याप्त मात्रा में गर्म है हमारे महासागर का ऊपरी layer. Against the threat of diamond dust, diamond dust का जो ये जो थ्रेट है, ये जो धमकी है, ये जो चेतावनी है डायमंड डस्ट बनने की, उसके खिलाफ हमारे ओशन का अपर लेयर पर्याप्त मात्रा में गर्म है। बट लेकिन इफ समथिंग हैपेंस, अगर कुछ हो जाता है, इफ समथिंग हैपेंस, अगर कुछ, कुछ हो जाता है किस चीज में, to set off a chain, एक चेन को सेट ऑफ करने में, सेट ऑफ मतलब एक चेन की शुरुआत करने में, अगर कोई चेन, अगर कोई कड़ी बन जाती है, स्टार्ट हो जाती है, सेट ऑफ मतलब स्टार्ट होना, अगर कोई चेन स्टार्ट हो जाता है ऑफ इवेंट्स, कोई इवेंट, कोई घटना घटने लगती है लगातार continuously, which lower the ocean temperatures, जो ओशन का जो टेम्परेचर है उसको लोअर करता जाए, कंटिन्यूअसली ओशन के टेम्परेचर को घटाता जाए, then we have had it, तब हमारा ऊपरी लेयर जो है वो भी कम गर्म हो जाएगा, उसकी भी गर्मी धीरे धीरे कम हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए, व्हेन एवर, जब कभी अ वॉल्केनो इरप्ट्स, कोई वॉल्केनो इरप्ट होता है, कोई ज्वालामुखी फूटती है, द पार्टिकल्स फ्रॉम इट, तो इसका जो पार्टिकल्स है, ज्वालामुखी जब फूटती है तो उसमें से कण निकलते हैं, आग तो निकलता ही है, उसमें से पार्टिकल्स भी निकलते हैं, बहुत सारे छोटे छोटे कण निकलते हैं फ्रॉम इट, इसमें से may find their way to the atmosphere, वो एटमॉस्फेयर में चले जा सकते हैं, जा सकते हैं, पर ये उड़ करके उसमें से निकल करके पर्यावरण में उसके कण, वॉल्केनो के कण, ज्वालामुखी के कण एटमॉस्फेयर में जा सकते हैं, हवा में। देयर, वहां पर दे हेल्प एब्जॉर्ब और स्कैटर सनलाइट, वहां पर वे जो कण हैं वो सनलाइट को, सूरज के किरण को या तो एब्जॉर्ब कर सकते हैं, शोषित कर, शोषण कर सकते हैं, उसको सोख सकते हैं, या फिर उसको स्कैटर कर सकते हैं, परावर्तित कर सकते हैं, वहीं से उसे लौटा सकते हैं। सो, इसलिए if we have a more than normal volcanic activity, अगर हमारे यहाँ नॉर्मल जो वोल्केनिक एक्टिविटी होती है, जो एक नॉर्मल जो ज्वालामुखी फूटती है उससे ज़्यादा, मोर, उससे ज़्यादा अगर ज्वालामुखी का विस्फोट होना, होने लगे, we run into the danger of creating dust screens that prevent the sunlight from performing its warming operations. तब we run into the danger, तब हम उस खतरे में चले जाएंगे, उस खतरे की तरफ दौड़ पड़ेंगे, चले जाएंगे। किस खतरे की तरफ? ऑफ क्रिएटिंग डस्ट स्क्रीन्स, एक हमारे पृथ्वी के चारों तरफ एक डस्ट का स्क्रीन जो है वो क्रिएट हो जाएगा, धूल कणों का स्क्रीन जो है वो क्रिएट हो जाएगा, परत जम जाएगी वॉल्केनो से निकलने वाले धूल कणों से। दैट वो क्या करेगा? प्रिवेंट द सनलाइट, वो सनलाइट को रोकेगा, प्रिवेंट करेगा from performing its warming operations. ये जो गर्म, जो सूरज की जो गर्मी है वो जो गर्म करने का जो ऑपरेशन करती है, गर्म करने का जो काम करती है धरती को, पर्यावरण को, वातावरण को, पानियों को, पानी को, ओशन महासागर को, उसका जो ऑपरेशन है ये वर्म, वार्म करने का, गर्म करने का, उसको ये जो कण है वो रोक देगा। As I noted several years ago, जैसा कि मैंने कई साल पहले नोट किया था, मैंने गौर किया था, the safety margins kept by nature was getting narrowed and narrower, narrower and narrower. जो सेफ्टी मार्जिन है, जो नेचर हम हमेशा एक सेफ्टी मार्जिन लेकर के चलता है। आप लोग देखते होंगे हमारे जो पूर्वज लोग होते थे वो बरसात के पानी से ही खेती करते थे, लेकिन आजकल देख सकते हैं आप लोग जब खेती करने की बारी आती है, जब धान रोपने की बारी आती है, धान रोपने का समय आता है, तब बरसात नहीं होती। लोग दमकल से, बोरिंग से पानी, खेत में पानी डाल करके खेती करते हैं। पर्यावरण का जो ये सेफ्टी मार्जिन जो है, पर्यावरण जो खुद को बचाने के लिए जो कुछ भी करती है, वो धीरे धीरे कम होती जा रही है, वो धीरे धीरे सिकुड़ती जा रही है। Only now could Rajiv appreciate that bit of conversation carried out five years ago in Washington and why Vasant had been so worried at the news from Vesuvius. आप लोगों को याद होगा स्टार्टिंग में मैंने कहा था कि जब ये लोग बैठे थे तब इन्होंने एक खबर आई थी कि फिर से विसुवियस जो है, जो एक ज्वालामुखी है, बहुत बड़ा ज्वालामुखी है, जिसके फूटने से कई शहर तबाह हो गए थे, उस ज्वालामुखी का नाम था विसुवियस। तब जो जब कोई ज्वालामुखी फूटती है तो उसमें से जो धूल कण निकलते हैं, जो पार्टिकल्स निकलते हैं, वो पर्यावरण में चले जाते हैं और वो पार्टिकल्स क्या करते हैं, सूरज के किरण को सोख लेते हैं या फिर उसे परावर्तित करते हैं, जिससे सूरज की गर्मी जो है वो धरती पर कम आती है, जिसकी वजह से धरती का वातावरण जो है, एटमॉस्फेयर जो है, वो ठंडा हो जाता है। और शायद इसलिए ओनली now, केवल अब, could Rajiv appreciate that bit of conversation carried out five years ago. पाँच साल पहले, फाइव इयर्स एगो, पाँच साल पहले जो कन्वर्सेशन कैरी आउट हुआ था, जो कन्वर्सेशन, जो वार्तालाप, जो बातचीत हुई थी वसंत और राजीव के बीच में, अब राजीव उसकी प्रशंसा कर सकते हैं। अप्रिसिएट मतलब प्रशंसा करना, कि सही में इसी वजह से वसंत ने यह अनुमान लगाया था कि इतनी बड़ी ठंडी, इतना ज़्यादा ठंड होगा। इन वाशिंगटन, वाशिंगटन में जो चर्चा हुआ था, and why Vasant had been so worried, इसलिए शायद वसंत इतने ज़्यादा वरी थे, इतने ज़्यादा चिंतित थे, at the news of from Vesuvius, Vesuvius का जो वो न्यूज़ आया था उसमें। What ले अहेड, आगे जो हुआ, now that Vasant worst fears had been realised, Vasant का जो सबसे वर्स्ट फियर था, सबसे भयंकर जो उनका डर था, वसंत का जो डर था, वो अब महसूस हुआ किसको, राजीव को। अच्छा ठीक है। The ice age has arrived, ice age आ चुका है। Predicted by an Indian scientist, Indian scientist के द्वारा प्रेडिक्ट किया गया, प्रेडिक्ट किया गया था, वो आइस एज अब आ चुका है। This is how Rajiv's article headline, Rajiv ने जो आर्टिकल छापा था पेपर में, उसका हेडलाइन ये था, यहां से यहां तक ये पूरा, the ice age has arrived, ऊपर में जो हेडलाइन होता है वो।
It got considerable publicity in India and later the foreign news agencies also picked it up and circulated it widely. और इसको कंसीडर, कंसीडर किया गया पब्लिसिटी इन इंडिया। इंडिया में इसको कंसिडरेबल पब्लिसिटी मिला, एकदम पर्याप्त पब्लिसिटी जो है लोगों के द्वारा इनको, इसको, इस न्यूज़ को लिया गया, समझा गया, पढ़ा गया खूब ज़्यादा। एंड लेटर, और बाद में जो फॉरेन न्यूज़ एजेंसीज सब जो थी उन लोगों ने भी इस न्यूज़ को पिक किया, इस न्यूज़ को छापा, जो सब ऊपर में हमने इन्होंने इंटरव्यू में बताया था वो सब कुछ। एंड सर्कुलेटेड इट वाइडली, और एकदम विस्तार पूर्वक से हर जगह इस न्यूज़ को फैला दिया गया। सून, जल्द ही Vasant Chitnis became a celebrity. Vasant Chitnis एक सेलिब्रिटी बन चुके थे। The fact that he had scientifically predicted the catastrophic change, change in the climate earned him respect from the masses and credibility amongst his scientific peers. क्यों? क्योंकि जो फैक्ट था, जो असली बात ये थी कि ही हैड साइंटिफिकली प्रेडिक्टेड, उन्होंने एकदम वैज्ञानिक आधार पर साइंटिफिकली प्रेडिक्ट किया था, उन्होंने अनुमान लगाया था the catastrophic change in the climate. Climate में जो, जो कैटास्ट्रॉफिक चेंज आएगा, जो विनाशकारी परिवर्तन आएगा क्लाइमेट में, वातावरण में, इसके बारे में उन्होंने प्रेडिक्ट किया था। अर्नड हिम रिस्पेक्ट, उनको इसकी वजह से उन्होंने खूब रिस्पेक्ट कमाया। फ्रॉम द मासेस, आम जनता के तरफ से खूब इनको रिस्पेक्ट मिला। एंड क्रेडिबिलिटी, और इनको क्रेडिबिलिटी भी मिली, मतलब विश्वसनीयता, एकदम लोग इन पर भरोसा करने लगे। कौन लोग? एमंगस्ट हिज साइंटिफिक पीयर्स, उनके जो साइंटिफिक जो साथी थे, जो वैज्ञानिक साथी लोग थे, बाकी के जो वैज्ञानिक थे, उन लोगों के बीच में भी इनकी जो क्रेडिबिलिटी है, इनकी जो विश्वसनीयता है, वो बढ़ गई। एंड एज अ रिजल्ट, और रिजल्ट के तौर पर his prognostications about the future began to be taken seriously. There will be, हाँ, और उसका परिणाम क्या हुआ कि इनका जो प्रोग्नोस्टिकेशन था, जो इनकी जो भविष्यवाणी थी, प्रोग्नोस्टिकेशन का मतलब भविष्यवाणी, फ्यूचर के बारे में, फ्यूचर को लेकर के इसको सीरियसली लिया जाने लगा, इनकी बातों को सीरियसली सुना जाने लगा और फॉलो भी किया जाने लगा। There will still a number of established scientist, अभी भी अ नंबर ऑफ, ढेर सारे एस्टेब्लिश्ड साइंटिस्ट जो थे, एकदम जो एकदम बहुत पुराने और जो, अ, जिनको एक्सपीरियंस्ड साइंटिस्ट हम बोल सकते हैं, वो लोग जो थे, who did not agree that, वो लोग एग्री नहीं, उन लोगों ने एग्री नहीं किया कि दैट कि this was the Onset of an ice age, कि ये एक आइस एज का ऑनसेट है, कि आइस एज की शुरुआत है, इसको मानने से कई सारे साइंटिस्ट ने मना कर दिया। दे एट्रीब्यूटेड दिस, उन्होंने इसको एट्रीब्यूट किया, जिम्मेदार ठहराया। किस चीज को जिम्मेदार ठहराया? To a trans transient perturbation in the climate. जो क्लाइमेट में जो पर्टर्बेशन हुआ है, वातावरण में जो क्षण गड़बड़ी हुई है, इसको इन्होंने जिम्मेदार ठहराया कि ये थोड़ी देर के लिए है, इसे किसी को घबराने की जरूरत नहीं, ये बहुत जल्द ही खत्म हो जाएगा। No doubt larger magnitude than usual, no doubt इसमें कोई संदेह नहीं था कि larger magnitude than usual but transient nevertheless. ये जो था वो परिणाम में लार्जर था, बहुत बड़ा परिणाम था, बहुत कई जगहों पर जो है वो आइस एज की शुरुआत हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही थी, बट ट्रांजिएंट नेवरदीलेस, लेकिन ये ट्रांजिएंट जो है क्षण, क्षणिक गड़बड़ी तो फिर भी नहीं थी। दे प्रॉमिस्ड दैट, उन लोगों ने प्रॉमिस किया कि that the good old warm days would return within a few years once the balance was resolve, कि वो जो पुराना, जो गुड ओल्ड वार्म डेज है, जो पुराना गर्मी का दिन है, वो फिर से रिटर्न हो जाएगा कुछ ही सालों में। Once the balance was resolve, जैसे ही ये जो बैलेंस है नेचर में, ये जैसे ही रिसॉल्व होगा, सॉल्व होगा, वो जो प्रॉब्लम हुआ है वो ठीक हो जाएगा। To the process of heating and cooling of the oceans and the air above, जो जो महासागर में ये जो हीटिंग और कूलिंग का जो बैलेंस है महासागर में और हवा में, ये जैसे ही बनेगा सब कुछ ठीक हो जाएगा। It was however hard to convince the countries caught in the freeze out, और ये उन देशों को कन्विंस करना बहुत कठिन था जिन देशों, जिन देशों में एकदम फ्रीज हो चुके थे, जिन देश, जिन देशों में पूरी तरह सब कुछ जम चुका था, उन देशों को ये चीज़ समझाना बहुत मुश्किल था कि ये जो प्रॉब्लम हुई है वो बहुत जल्द सॉल्व हो जाएगी। एट अ प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था जहाँ पर बहुत सारे मीडिया वाले आए थे, by international reporters, international reporters आए थे वहाँ पर, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा था। Vasant warned against any complacency, Vasant ने वार्न किया, चेतावनी दी, किसी भी कॉम्प्लेसेंसी में नहीं पड़ना है, कोई भी अभी संतुष्ट नहीं होगा, प्रसन्न नहीं होगा कि ये वार्म डे जो है वो आएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। There may be some thaw in the summer, गर्मी के महीने में, गर्मी के समय में कुछ थॉ जरूर होगा, थॉ मतलब बर्फ जरूर पिघलेगा कुछ, but don't take it as the end of this ice age, लेकिन इसको आइस एज का एंड मत समझ लेना कोई भी, वो वार्न कर रहे हैं सबको। For a much colder winter will follow, अगर आपने इसको आइस एज का अंत समझ लिया तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि अ मच कोल्डर विंटर, इससे भी ज़्यादा ठंड आने वाली होगी, अगले बार आएगी।
There is a way of preventing it, एक तरीका है इसको रोकने का, which we can try now, जो हम लोग अभी ट्राई कर सकते हैं, before it is too late, इससे पहले कि बहुत ज़्यादा देर हो जाए हम लोग इसे ट्राई कर सकते हैं इस तरीके को। It is still possible to reverse the trend, इस ट्रेंड को रिवर्स करने का अभी भी पॉसिबिलिटी है। But it will cost a lot of money, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होगा। प्लीज़ स्पेंड इट, प्लीज़ ये पैसा खर्च कीजिए, ये बोल रहे हैं पूरी दुनिया को। But this warning proved to be of no avail, लेकिन ये जो वार्निंग थी वो साबित हुई किसी काम की नहीं। नो अवेल मतलब इस वार्निंग से कोई फायदा नहीं हुआ। इन अप्रैल, अप्रैल के महीने में द स्प्रिंग अराइव्ड, स्प्रिंग का महीना आया, with a slight rise in temperature, temperature में हल्की सी राइज हुई, टेम्परेचर थोड़ा बढ़ा, गर्मी थोड़ी बढ़ी। The summer everywhere in the northern hemisphere, जो उत्तरी जो हेमिस्फीयर था, जो उत्तरी भाग है, उसमें गर्मी बढ़ी, हर जगह गर्मी थी। वाज वार्म, वो गर्म था हर जगह नॉर्दर्न, एंड द सनी, और एकदम धूप निकला हुआ था। Even the winter down south was nowhere as bitter as that in the north had been, और जो साउथ जो एरिया है उसमें भी, साउथ में भी उतनी ज़्यादा ठंड नहीं थी जितनी की पड़नी चाहिए थी। So the weatherman as well as the others began to predict, predict that the thaw had set in. इसलिए जो मौसम जो वैज्ञानिक होते थे, वेदरमैन जो मौसम की जानकारी वाले लोग होते थे, और जो बाकी के लोग थे, उन लोगों ने प्रेडिक्ट कर लिया, अनुमान लगा लिया कि ठीक है अब जो ये थॉ है, ये जो बर्फ का पिघलना है, वो अब शुरू हो चुका है, अब टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। The Wimbledon matches took place as usual, Wimbledon में जो मैच होने वाला था वो एकदम सामान्य तौर पर स्टार्ट हो गया। Although the players had to wear warm pullovers, हालांकि जो प्लेयर्स थे उनको गर्म पुलओवर्स पहनना पड़ा, स्वेटर पहनना पड़ा। Everybody was happy that it did not rain, सभी लोग खुश थे कि बारिश नहीं हुई। Australia recaptured the Ashes, Australia ने फिर से एशिया कप पर एशेज पर कब्जा जमा लिया। And for once no one could blame the weather, और इस बार फिर से वेदर को कोई भी ब्लेम नहीं कर रहा था, मौसम को कोई भी, अ, दोष नहीं दे रहा था। The US Open गोल, गोल्फ टूर्नामेंट, यूएस ने फिर से गोल्फ टूर्नामेंट स्टार्ट कर दिया, वाज प्लेड, खेला गया। Out in unprecedented balmy weather, ये जो अनप्रेसिडेंटेड जो बालमी वेदर है, और मतलब सुखद मौसम जो है जिसका अनुमान किसी ने नहीं किया गया था, ऐसे सुखद मौसम में गोल्फ का टूर्नामेंट खेला गया। Down in the tropics the excessive, tropics मतलब उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र जो होते हैं जहां पर गर्मी पड़ती है, वहां पर हीट वाज एब्सेंट, बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं थी। But the monsoon came to the Indian subcontinent promptly and in adequate measure. लेकिन जो मानसून है वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में प्रॉम्प्टली, मतलब इंडिया का जो ये जो सब कॉन्टिनेंट है, जो उपमहाद्वीप है, उसमें तुरंत एकदम झटपट से एकदम पर्याप्त मात्रा में मानसून आ चुका था, एकदम बारिश झमाझम बरस रही थी। ठीक है, we need not have panicked, हमें पैनिक होने की जरूरत नहीं है। थॉट ऑल नेशंस, सारे देशों ने यही सोचा। ग्रेट एंड स्मॉल, जितने भी महान देश थे, बड़े देश थे और जो छोटे छोटे देश थे, सभी लोगों ने सोच लिया कि we need not have panicked, हमें पैनिक होने की, घबराने की जरूरत नहीं है। For once the Indians thanks their red taped bureau bureau, ये जो रेड टेप्ड ब्यूरोक्रेसी जो है, ये जो नौकरशाही जो है, इसको इंडिया के लोग थैंक्स कर रहे थे। Which was still working on the modalities of shifting the capital from Delhi to Bombay, जो कैपिटल को दिल्ली से बॉम्बे शिफ्ट करने के मॉडलिटीज पर काम कर रहे थे, तौर तरीकों साधन पर काम कर रहे थे। They now wound up their half finished deliberation with the remark, उन लोगों ने इस आधे खत्म डेलिब्रेशन को, आधे खत्म विचार विमर्श को बंद कर दिया। वुंड अप मतलब खत्म कर दिया। कैपिटल को, राजधानी को शिफ्ट करने का जो उनका विचार था उसको इन्होंने खत्म कर दिया, ये बोल करके कि decision postponed till further notice, अगले नोटिस तक इस डिसीजन को, कैपिटल को चेंज करने का, कैपिटल बदलने का जो ये जो डिसीजन है उसको पोस्टपोन किया जाता है, मतलब अगले डिसीजन तक, अगले नोटिस तक इसको रोक दिया जाएगा।